तो वेलकम आप सभी लोग का। मेरा नाम कुमार अनिमेश है। Vidyamandir Classes में मैं पढ़ाता हूँ, Maths पढ़ाता हूँ मैं। तो मैं iit delhi से पास आउट हूँ और खुद vidyamandir में ही पढ़ा था काफ़ी सालों पहले। तो बच्चों, हम डेफिनेट Integral और Area under curve को कवर करने की कोशिश करेंगे। हमारा जो मेंस एग्जाम होता है, मेंस एग्जाम में क्या होता है, कुछ पर्टिकुलर टाइप के क्वेश्चन ही काफी बार रिपीटेड होते हैं। तो हमारा फोकस होगा कि एक बार बेसिक जो थ्योरी होती है, हमारा फोकस होगा कि जो एक बार बेसिक थ्योरी होती है ना, उसको एक बार जल्दी से कंप्लीट कर लिया जाए, एक बार ओवरव्यू ले लिया जाए। उसके बाद फिर हम उनके उनके डिपेंडिंग अपॉन that जो क्वेश्चंस आ रखे हैं ना एग्जाम में, जो काफी रिपीट होते हैं, तो उसमें से कुछ क्वेश्चन, रिप्रेजेंटेटिव क्वेश्चन उठा उठाकर उनको हम सॉल्व करके देखेंगे कि कैसे उन टेक्निक्स को अप्लाई किया जाता है। तो पहले डेफिनेट Integral से शुरू करते हैं। डेफिनेट Integral में ना कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं। डेफिनेट Integral में कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी ये होती है डेफिनेट Integral की कि अगर आपको इंटीग्रेट करना है ए से b f x d x, तो जो वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन है ना बच्चों, अगर उसे आप टी भी रखेंगे, अगर आप उसे जेड भी रखेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता। इसका मतलब पता है क्या है कि जो डेफिनेट Integral है ना, वो अपने लिमिट्स का फंक्शन है। जो डेफिनेट Integral है वो अपने लिमिट्स का फंक्शन है, वो वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन का फंक्शन नहीं है। क्योंकि थोड़ा सा दिमाग पे जोर डालिए, जब आप इंटीग्रेट करेंगे, जब आप इंटीग्रेट करेंगे, लिमिट सब्स्टिट्यूट करेंगे तो x तो गायब हो जाएगा, वैसे t भी गायब हो जाएगा, वैसे ही z भी गायब हो जाएगा, तो b और a ही तो रह जाएँगे ना। तो वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन से कोई फर्क नहीं पड़ता, फर्क पड़ता है कि लोअर लिमिट क्या था, अपर लिमिट क्या था। तो वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन को अपने हिसाब से हम चेंज कर सकते हैं। दूसरी छोटी प्रॉपर्टी ये होती है बच्चों कि अगर हमें नेगेटिव लगाया हुआ है तो जो लिमिट्स है ना वो इंटरचेंज हो जाती है। अगर नेगेटिव लगाया हुआ है तो जो लिमिट्स है ना वो इंटरचेंज हो जाती है। बहुत सिंपल सी बात है यहाँ पर, बहुत सिंपल सी बात है कि एलएचएस को देखिए, left hand side minus of, मान लो स्मॉल एफ का Integral कैपिटल एफ है, माना मान लो small f, let integral of small f x d x be capital F x, मान लेते हैं स्मॉल एफ का Integral कैपिटल एक्स है, तो कुछ होगा जैसे कॉस का साइन होता है, ई की पावर एक्स, ई की पावर एक्स खुद ही होता है, तो L H S minus of small f x का Integral capital F x, integrate a से बी तक में होगा, उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, minus of f of b minus f of a, मतलब f of a minus f of. अब बच्चों जरा राइट हैंड साइड को देखिए, आप अगर राइट हैंड साइड को आप देखेंगे और आप ये मान चुके हैं कि स्मॉल एफ का Integral कैपिटल एफ है, तो यार capital F b to a, तो सीधा capital F of a minus capital F of b नहीं आ जाएगा, तो L H S R H S match कर गया ना, राइट। तो हम सबकी डेरिवेशन देखने की हमें जरूरत नहीं है, बस ऐसे ही एक आपको दिखा दिया, बाकी सब तो हमें रिजल्ट याद करने हैं। मतलब आपको याद ही होंगे रहते हैं, रिजल्ट रिवाइज करने हैं।
तो तीसरा रिजल्ट हम ऐसे रिवाइज कर सकते हैं कि अगर आपको ए से बी तक जाना है तो आप तोड़ तोड़ के तसल्ली से जा सकते हो। ए से सी तक गए और सी से ए तक चले गए। ध्यान रखिएगा बच्चों कि सी ए और बी के बीच में होना जरूरी नहीं है, सी कहीं भी हो सकता है। मैं रिपीट करता हूं इस बात को, सी कहीं भी हो सकता है, सी ए से पीछे हो सकता है, सी बी के बाद हो सकता है और सी और बी के बीच में हो सकता है। समझने में प्रॉब्लम है आपको तो वही करिए आप, स्मॉल एफ को कैपिटल एफ मान लीजिए, आराम से capital F of C capital F of C दोनों में कैंसिल होता हुआ दिखेगा। तो इंपॉर्टेंट ये है बच्चों यहाँ पर जिस भी पॉइंट के बाद तोड़ोगे ना वो यहाँ पर जो हो सेम टू सेम नीचे होना चाहिए, और एक बार नहीं मल्टीपल टाइम्स तोड़ सकते हो। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो ऊपर में रखा है एडजस्टमेंट में वो नीचे में आएगा। अगर इस बात का आपने ध्यान रखा है तो कोई भी गलती इसमें नहीं होगी, राइट। अब ये तीन थोड़े थ्योरेटिकल होते हैं, ज्यादा प्रॉब्लम सॉल्विंग में ये इतनी फ्रीक्वेंसी से यूज नहीं होते। ज्यादा फ्रीक्वेंसी से जो यूज होते हैं उसकी बात करते हैं। ये बहुत यूज होता है कि जीरो से a f of x d x is equal to zero से a f of a minus x d. तो इसको upper limit minus x property भी हम याद कर सकते हैं। हम याद कर सकते हैं इसको upper limit minus x property, upper limit minus x property. तो जो भी वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन है ना उसकी जगह रिप्लेस कर दिया आपने अपर लिमिट माइनस वही वेरिएबल, तो इससे इंटीग्रेशन का रिजल्ट नहीं बदलेगा। इससे दोस्तों इंटीग्रेशन का रिजल्ट नहीं बदलेगा। इंटीग्रैंड, इंटीग्रैंड किसको बोलते हैं? जो इंटीग्रेट हो रहा है, जो इंटीग्रेट हो रहा है उसको बोलते हैं इंटीग्रैंड, और Integral बोलते हैं जो इसका रिजल्ट आता है पूरे का इंटीग्रेशन करने के बाद, लिमिट विमिट डालने के बाद। तो Integral का रिजल्ट नहीं बदलेगा, Integral जो फाइनल आंसर आएगा उसका रिजल्ट नहीं बदलेगा। इंटीग्रैंड जो इंटीग्रेट हो रहा है उसका हुलिया बदल भी सकता है, नहीं भी बदल सकता है। उसका हुलिया बदलता नहीं बदलता उसके बारे में एक रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। जीरो से टी एक ये रिजल्ट है अगर, तो zero to a f x d x plus zero to a f of a minus x d x. पहले तो आप ये रिजल्ट देखिए, याद करिए। इसमें एक स्पेशल केस तब होता है यार, इसमें बच्चों जब स्पेशल केस तब होता है अगर जीरो से ए, इनफैक्ट अगर f of a minus x f of x के इक्वल हो, अगर f of a minus x f of x के इक्वल हो तो बच्चों आपको समझ में आता है कि जो राइट हैंड साइड में दोनों क्वांटिटी सेम हो जाएंगी। अभी जो जस्ट ऊपर ब्लू में राइट हैंड साइड में दो क्वांटिटीज लिखी हुई हैं बच्चों, वो दोनों सेम हो जाएंगी ना। तो हम कह सकते हैं ना कि देन जीरो से two a f x d x is equal to twice zero से ए। तो ऐसा नहीं लग रहा कि अपर लिमिट को टू से डिवाइड कर दिया और बाहर टू लगा दिया, ऐसा नहीं लग रहा कि अपर लिमिट को टू से डिवाइड कर दिया और बाहर टू लगा दिया। कब? जब a minus x करने से इंटीग्रेंड भी नहीं बदलता, राइट। इंटीग्रेंड वो होता है जिसका हुलिया भी नहीं बदलता, राइट। इंटीग्रेंड वो होता है जिसको हम इंटीग्रेट करते हैं। तो अपर लिमिट माइनस एक्स करने से Integral तो कभी भी नहीं बदलता, इंटीग्रेंड बदल भी सकता है, नहीं बदल सकता। अगर इंटीग्रेंड नहीं बदलता तो हम अपर लिमिट को टू से डिवाइड करके बाहर टू अप्लाई कर सकते हैं। मेरी, मुझे उम्मीद है कि आप काफी टाइम से पढ़ रहे हो तो अभी सब चीज में वेल वर्स्ड हो गए। फिर भी बाई चांस किसी को हल्की सी भी दिक्कत अगर है तो उसके लिए हम ये देख सकते हैं कि एग्जाम्पल आपको दिखा देता हूँ। मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि जीरो से pi by two f of sine x d x, तो अगर मैं इसमें अपर फोर्थ वाली प्रॉपर्टी लगाऊं, फोर्थ वाली प्रॉपर्टी आपको दिख ही रही है ना, जीरो से a f of sine of x की जगह pi by two minus x लगाऊं तो ये बन जाएगा जीरो से pi by two f of cos x d x. तो इंटीग्रेंड बच्चों बदल गया ना, इंटीग्रेंड है, लेकिन जो Integral है ना इसका जो रिजल्ट है और इसका जो रिजल्ट है वो पक्का सेम आएगा। इसको प्रूव कर सकते हैं, जरूरत नहीं प्रूव करने की, वो सब आपने किया भी होगा, तो अभी तो जरूरत नहीं है वो सब प्रूव करने की, बस रिजल्ट याद करिए। तो हम कह रहे हैं कि Integral की वैल्यू नहीं बदलेगी, लेकिन इंटीग्रेंड तो यार बदल गया ना, जो चीज इंटीग्रेट हो रही है उसका हुलिया तो बदल गया। तो पांचवें रिजल्ट का एप्लीकेशन कहाँ होगा यार? पांचवें रिजल्ट का एप्लीकेशन देखते हैं कि अगर जीरो से pi f of sine x d x है, जीरो से pi f of sine x d x है, तो जीरो से पाई एफ ऑफ साइन में अगर हम पाई माइनस एक्स लगाएं, साइन में पाई माइनस एक्स लगाएं, तो चौथी प्रॉपर्टी की वजह से रिजल्ट सेम रहेगा। और sine of pi minus x हम सभी जानते हैं कि एफ ऑफ साइन एक्स ही होता है। तो बच्चों आपने देखा ना कि आपने upper limit minus x property लगाई और इंटीग्रेंड सेम टू सेम रह गया, इंटीग्रेंड सेम टू सेम रह गया। तो मैं परमिशन है किस बात की कि अपर लिमिट को टू से डिवाइड करके बाहर टू अप्लाई कर देने की। यही तो हमने पांचवी प्रॉपर्टी में सीखा है ना एक्सटेंशन में, राइट। पांचवी प्रॉपर्टी की एक्सटेंशन देखिए, पांचवी प्रॉपर्टी में दो पार्ट्स हैं, ये एक ओरिजिनल हो गया और ये उसकी एक्सटेंशन हो गई। एक्सटेंशन पे फोकस करिए कि जब f of a minus x f of x के इक्वल हो जाता है, जब f of a minus x f of x के इक्वल हो जाता है, उस टाइम हम क्या करते हैं, जब f of a minus x rather f of, यहाँ पर f of not a minus x, f of two a minus x, f of two a upper limit minus x, f of two a minus x, this is f of two a minus x, right, right, not f of a, this is f of 2a minus x. तो जब अपर लिमिट माइनस एक्स करने से इंटीग्रेंड भी नहीं बदलता, इंटीग्रेंड जो चीज इंटीग्रेट हो रही है वो भी नहीं बदलता, तो हम अपर लिमिट को टू से डिवाइड करके बाहर टू अप्लाई कर सकते हैं और Integral तो पक्का नहीं बदलेगा। अब देखो, अब इसमें आप इसको बाहर पाई बाय फोर नहीं कर सकते, टू लगा के बाहर पाई बाय फोर नहीं कर सकते, क्योंकि pi by two minus x करने से जो इंटीग्रेंड है ना वो एफ ऑफ कॉस एक्स बन जा रहा है, बदल जा रहा है, ठीक है।
तो चलिए अब छठे प्रॉपर्टी की तरफ चलते हैं। जो छठी प्रॉपर्टी है हमारी वो तब एक्टिवेट होगी जब लोअर लिमिट जीरो नहीं है। पांचवी जो चौथी प्रॉपर्टी थी उसमें तो लोअर लिमिट जीरो थी ना, लेकिन जब लोअर लिमिट जीरो नहीं होगी तब आप क्या करेंगे, तब भी फॉर्मूला ऐसा ही कुछ है, तब भी फॉर्मूला ऐसा ही कुछ है, राइट। तो हमें सबको प्रूफ करने की हमें जरूरत नहीं है, क्योंकि हमें जस्ट ग्लिम्स देखना है और उस पर बेस जो क्वेश्चंस आ रखे हैं ना उनके बारे में डिस्कशन करना है। थ्योरेटिकल एस्पेक्ट से बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है, क्योंकि एनीवेज बहुत डेप्थ में जाने का ऐसे कोई पॉइंट नहीं होता। हाँ, लेकिन जरूर है अभी जो रिसेंटली कुछ क्वेश्चंस आ रखे हैं तो उसमें सेंस बनती है कि कम से कम एक को तो हम डिराइव करके देखिए। तो ये यहाँ से क्या L H S R H S match कैसे करेगा, L H S R H S match कैसे करेगा, ठीक है। तो अगर एल एच एस को आप एल एच एस को आप आई बोल दो, एल एच एस को बच्चों आप आई बोल दो, आपको राइट हैंड साइड में लेकर जाना है तो इंटीग्रैंड में x की जगह कुछ और दिख रहा है। आपको इंटीग्रैंड में दोस्तों x की जगह कुछ और दिख रहा है। अगर आपको इंटीग्रैंड में x की जगह कुछ और दिख रहा है तो आपका मन कर रहा है ना कि x को a plus b minus x रखा जाए, लेकिन ये गलत बात हो गई ना, क्योंकि x को a plus b minus x रखना तो x को फिक्स करना हो गया, और x तो भैया फिक्स होगा नहीं, x तो वेरिएबल है ना, x तो वेरिएबल है, x तो फिक्स होगा नहीं। इसीलिए थोड़ी चालाकी बरतते हैं हम और हम x को a plus b minus t रखते हैं। उससे क्या होगा, वेरिएबल का वेरिएबल ही रह जाएगा और अपना काम निकल जाएगा। तो बच्चों आप पहली प्रॉपर्टी, बिल्कुल पहली प्रॉपर्टी, पहली प्रॉपर्टी से जानते हैं ना कि वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन को अपनी सहूलियत के मुताबिक बदला जा सकता है। मेरे बच्चों आप पहली प्रॉपर्टी से जानते हैं कि वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन को जरूरत के मुताबिक बदला जा सकता है, एज लॉन्ग एज ऊपर के लिमिट्स नहीं बदलती। अगर लिमिट्स नहीं बदलती तो एक्स हो या टी हो कोई फर्क वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन में नहीं पड़ना चाहिए, राइट। इससे हमारा काम थोड़ा आसान हो जाएगा। अब जब x को हमने a plus b minus t रखा तो उसका फॉल आउट क्या हुआ, सबसे पहला फॉल आउट तो dx आपका माइनस डी टी हो जाएगा, ठीक है। अब इसको रख लेंगे। फिर अब लिमिट्स भी तो चेंज करनी है ना बच्चों को, लिमिट चेंज करते हैं। आई में जब x की वैल्यू a है, जब x की वैल्यू a है तो आप आराम से वेरीफाई कर सकते हैं कि t की वैल्यू b हो जाएगी, और जब x की वैल्यू b है तो t की वैल्यू a हो जाएगी। तो अब हम तैयार है पूरी तरीके से i को दोबारा से लिखने के लिए। तो i को बच्चों हम दोबारा से लिखेंगे तो लोअर लिमिट जो a है उसके कॉरस्पॉन्डिंग b आ जाएगा, अपर लिमिट जो b है उसके कॉरस्पॉन्डिंग a आ जाएगा, f ऑफ x की जगह a plus b minus t आ जाएगा और dx की जगह माइनस डी टी आ जाएगा।
मेरे बच्चों को सेकंड प्रॉपर्टी याद होगी ना, सेकंड प्रॉपर्टी जिसे माइनस से लिमिट पलट जाती थी, तो माइनस से लिमिट पलट जाती थी, तो माइनस को एकोमोडेट करोगे तो लिमिट को पलट दो ना यार, तो a plus b minus t d t. और पहली प्रॉपर्टी में आपको पता है कि वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन में टी हो या एक्स हो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो बच्चों प्रूफ हो गया ना हमारा। आप सोचोगे सर टाइम खराब कर रहे हो प्रूफ करा के, यार कुछ प्रूफ्स कर लेने से ना थोड़ा दिमाग खुल जाता है, पता रहता है हमें कि जरूरत पड़ गई ना तो हम कर सकते हैं। ठीक है, एक और बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी हम देखते हैं, एक और बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, फिर हम एरिया अंडर कर्व्स का थोड़ा डिस्कशन करके क्वेश्चन सॉल्विंग पे स्ट्रेट अवे आ जाए। एक और जो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है दोस्तों वो तब है जब माइनस ए टू ए की बात हो। तो जब माइनस ए टू ए की बात होगी ना तो बहुत सिंपल इसकी प्रॉपर्टी आप याद कर लीजिए। ये होता है zero to a f of x plus f of zero to a f of x plus f of minus x. ठीक है, ये इसकी ओरिजिनल प्रॉपर्टी होती है, ये इसकी ओरिजिनल प्रॉपर्टी होती है। अब इसकी भी एक्सटेंशन है बच्चों, इसकी भी एक्सटेंशन है, लेकिन ध्यान रहे ओरिजिनल ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक्सटेंशन अप्लाई करने के लिए तो कुछ चीजें सही होनी चाहिए। ओरिजिनल तो भैया इस हर ऐसे कंडीशन में लग सकता है। तो एक्सटेंशन क्या बोलता है कि अगर फंक्शन इवन है, फंक्शन इवन है, that is f of x is equal to f of minus x, तो minus a to a f x d x की जो वैल्यू है वो twice of zero to a f of x d x हो जाएगी। अब सोच रहे हो कि मैंने इसको प्रूव नहीं किया सेवन को, यार इसका प्रूफ वैसे ही है जैसे कि वो किया ना सिक्स, वैसे चाहो तो प्रूव कर सकते हो। कैसे प्रूव करोगे बच्चों, माइनस ए टू है ना, तो माइनस ए टू जीरो कर दो, जीरो टू ए कर दो, माइनस ए टू जीरो कर दीजिए, जीरो टू ए कर दीजिए, पार्ट पार्ट में करेंगे तो आराम से प्रूव हो जाएगा, जैसे कि हमने ऊपर किया है। खैर इतनी जरूरत है नहीं इसको प्रूव करने की, यहाँ पे फोकस करिए आप। अगर एफ एक्स इवन है, दैट इज एफ एक्स और f of minus x same है, मतलब एक्स की जगह माइनस एक्स करने से कोई फर्क ही नहीं पड़ता, वो माइनस खा जाता है। कौन खाता है माइनस? कॉस खा जाता है माइनस, एक्स स्क्वायर माइनस खा जाता है, राइट। ये सब होते हैं इवन फंक्शन। तो क्या होता है, minus a to f x d x as good as twice of zero to a f x d x. और अगर एफ एक्स ऑड है, ये मजेदार, अगर एफ एक्स ऑड है बच्चों, that is f of x is equal to minus of f of minus x, तब तो भैया ये जीरो हो जाएगा ना, तब तो जीरो हो जाएगा।
राइट, तो जीरो हो जाएगा, वो आपस में लड़ कट के मर जाएँगे। तो कई बार हमें देखकर पता नहीं चल पाता कि फंक्शन ऑड है या इवन है, तो कोई बात नहीं, ओरिजिनल प्रॉपर्टी तो है ही ना हमारे पास, ओरिजिनल प्रॉपर्टी तो आराम से अप्लाई हम कर ही सकते हैं। इसलिए मैंने बोला कि ओरिजिनल प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो हर सिनेरियो में आप यूज कर सकते हो। ठीक है बच्चों, तो ये डेफिनेट Integral की मोटी मोटी थ्योरी है। अब हम Area under curves की छोटी सी थ्योरी देख लेते हैं, फिर हम सीधा क्वेश्चन सॉल्विंग पर आ जाएँगे। तो मेंस जैसे एग्जाम है ना, कॉन्फिडेंस बहुत मैटर करता है। देखो चीजें आपने पढ़ी हैं, चीजें बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं आती, बहुत ज्यादा आसान भी नहीं आती, लेकिन एक लेवल से बहुत मुश्किल नहीं आती है। अगर थोड़ा भी ढंग से आपने क्लासेस में पढ़ा हुआ है, रिविजन थोड़ा सा भी किया हुआ है, बहुत ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं भी सॉल्व किए हुए हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। कॉन्फिडेंट होना चाहिए। कॉन्फिडेंट होने के लिए तभी तो हमारे ये एम है कि एक बार पूरे चैप्टर का गो थ्रू कर दिया जाए। चैप्टर से गो थ्रू हो जाओगे ना तो यू विल फील दैट कि आवर चैप्टर इज कंप्लीट, और ये जो कंप्लीशन की फीलिंग है ना, वो एग्जामिनेशन, वो जब एग्जामिनेशन में आप लेकर जाओगे तो एक अलग ही बूस्ट आपको देगी। When you can say that I have completed the syllabus, difficult questions के बारे में कोई गारंटी नहीं है, लेकिन मॉडरेट और इजी क्वेश्चन तो मैं हैंडल कर लूँगा यार। तो डिफिकल्ट क्वेश्चंस तो मेंस में वैसे ही नहीं आते, इक्का दुक्का कभी कभार आते हैं, उनको वाइजली छोड़ देना होता है। फुल स्कोर के चक्कर में पड़ोगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी। हाँ, फुल स्कोर जरूर ट्राई करना चाहिए, लेकिन पहले उन सिंपल क्वेश्चंस को तो कर लीजिए। तो एक बार गो थ्रू करना मेंस जैसे एग्जाम में बहुत बेनिफिशियल होता है, उसी में हम मदद करने की आपकी कोशिश कर रहे हैं। तो डेफिनेट Integral की थ्योरी होगी। अब Area under curves की छोटी थ्योरी देख लेते हैं। Area under curves, area under curve में ज्यादा टेढ़ा मेढ़ा सवाल आता नहीं है, ज्यादा टेढ़ा मेढ़ा क्वेश्चन नहीं आता है मेंस में। सिंपल सी बात रहती है कि एक कर्व, सिंपल सा ऐसा सिनेरियो कुछ बनता है, हम एग्जांपल तो करेंगे ऑब्वियसली कि कुछ ऐसा कर्व होता है, कुछ ऐसा कर्व होता है, तो एक अपर कर्व होता है और एक लोअर कर्व होता है, एक, एक शुरू का बाउंड होता है, एक बाद का बाउंड होता है। तो आपका जो एरिया होता है ना, शेडेड एरिया, वो सिंपली हो जाता है A to B upper curve minus lower curve function. और बच्चों अगर एक छोटा सा वेरिएशन देख लेते हैं, अगर कई बार ऐसा होता है कि अच्छा इसमें कैसा होता है, upper curve is, upper curve is function of x और lower curve is also function of x. अगर फंक्शन ऑफ एक्स निकालना आसान है तो आपने ऐसे कर लिया, लेकिन कई बार फंक्शन ऑफ एक्स निकालने की बजाय अदर वे राउंड ज्यादा आसान होता है, फंक्शन ऑफ वाई। तो फिर ये सी हो गया, ये डी हो गया, ये राइट हो गया, लेफ्ट हो गया। तो जो शेडेड एरिया होता है बच्चों वो होता है सी से डी, राइट माइनस लेफ्ट डी। जो राइट होता है ना, जो राइट होता है या लेफ्ट होता है, right is function of left is also function of y. Right और लेफ्ट जो होता है ना बच्चों वो फंक्शन ऑफ वाई होता है, राइट और लेफ्ट जो होता है वो फंक्शन ऑफ वाई होता है।
तो अब इसमें एक बात का ध्यान दीजिए, कई बार डाउट, वैसे तो इतना मुश्किल क्वेश्चन आता नहीं मेरे से, फिर भी बाई चांस ऐसा मामला फंस गया कि आप पहचान नहीं पा रहे हो कि अपर कौन है लोअर कौन है। तो सिंपल सी बात है, पेन का पेन पेन रखिएगा, पेन का ऊपर का हिस्सा जिस पे लाई करता है वो अपर कर्व है, पेन का नीचे का हिस्सा जिस पे लाई करता है वो लोअर कर्व है। वैसे ही राइट लेफ्ट में पहचानना है तो पेन को हॉरिजॉन्टली रखिए, तो राइट वाला हिस्सा पेन का जिस पे लाई करता है वो राइट कर्व है, लेफ्ट वाला हिस्सा पेन का जिस पे लाई करता है वो लेफ्ट कर्व। और अपर माइनस लोअर में जो स्कैनिंग है बच्चों, स्कैनिंग स्कैनिंग ऐसे ऐसे इस डायरेक्शन में हो रही है, राइट वर्ड डायरेक्शन स्कैन हो रहा है, ऐसे स्कैन हो रहा है ए से बी तक। और राइट माइनस लेफ्ट में स्कैनिंग अपवर्ड डायरेक्शन में हो रही है, स्कैनिंग अपवर्ड डायरेक्शन में C to D, right. Upper minus lower में स्कैनिंग हॉरिजॉन्टल हो रही है एक्स की डायरेक्शन में, राइट माइनस लेफ्ट में स्कैनिंग वर्टिकल हो रही है वाई की डायरेक्शन, राइट। तो अंडरस्टैंडिंग के लिए बस इतना रिक्वायर्ड है हमारे लिए, ठीक है दोस्तों। तो छोटी मोटी थ्योरी की बातें रह गई हैं, जैसे लिमिट ऑफ सम वगैरह वगैरह, वो हम क्वेश्चन सॉल्विंग के दौरान ही उसे एड्रेस कर लेंगे। चलिए तो क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। तो क्वेश्चन जो हमने पिक किए हैं वो जनरली रिप्रेजेंट करते हैं जो टाइप ऑफ क्वेश्चंस एग्जाम में इस सब टॉपिक के आते हैं। तो इसको हम क्लासिफाई कर सकते हैं pure property based, pure property based कि प्रॉपर्टी लगाई और काम खत्म हो गया। ऐसे कई सारे क्वेश्चंस आते हैं, ये भी काफी हद तक उसी कैटेगरी में फिट बैठता है। कैसे देख लेते हैं। पहले जी ऑफ एक्स दिया है, एफ ऑफ एक्स दिया है और बात जी ऑफ एफ एक्स की हो रही है। तो फंक्शन इसीलिए आपका स्ट्रांग होना जरूरी है बच्चों, फंक्शन इसीलिए आपका स्ट्रांग होना जरूरी है ताकि इन छोटी मोटी चीजों में हमारा ध्यान ना अटक जाए। तो जी एक्स है, एफ एक्स है और बात जी ऑफ एफ एक्स की हो रही है। इसका मतलब यार पहले तो जी ऑफ एफ एक्स आप फाइंड करिए। जी ऑफ एफ एक्स फाइंड करना कोई बहुत मुश्किल काम तो है नहीं। जी ऑफ एफ एक्स का मतलब क्या है कि इनपुट में, जी के इनपुट में एक्स की जगह एफ एक्स आएगा। जी ऑफ एफ एक्स का मतलब है, फैक्ट्री से समझाऊं कुछ, चलो ऐसे समझा देता हूँ कि पहले एक्स आया, एफ के साथ ऑपरेट हुआ, फिर जी के साथ ऑपरेट हुआ और आपका रिजल्ट निकल गया। तो एफ से जो आउटपुट निकलता है वो जी में इनपुट की तरह जाता है। एफ से जो आउटपुट निकलता है वो जी में इनपुट की तरह फीड होता है, उससे जो बाहर निकलता है ना बच्चों, वो आपका जी ऑफ एफ एक्स, ये उसको आराम से आइडेंटिफाई किया जा सकता है। आप सभी मेरे से एग्री करेंगे, रेदर आपने फाइंड कर ही लिया होगा और मेरे पे गुस्सा कर रहे होंगे कि सर इतनी छोटी सी बात को इतना क्यों टाइम दे रहे हैं, क्योंकि छोटी मोटी बातों को गलत करने से ना कंपटीशन से हम बाहर चले जाते हैं। छोटा मोटा कुछ भी गलत नहीं होना चाहिए, छोटे मोटे सारे सही हो जाएंगे ना, तुम्हारी रैंक वैसे ही आ जाएगी। हाँ, रैंक और बेटर करने के लिए थोड़े मॉडरेट क्वेश्चंस को भी टच करना जरूरी होता है, लेकिन छोटे मोटे क्वेश्चन इग्नोर कर दोगे ना तो वैसे ही हम कॉम्पिटिशन के बाहर है।
तो ये दोस्तों आपका हो गया log of sorry g of f x, g of x log के अंदर f इनपुट की तरह आ गया, ठीक है। अब देखिए, अब आपसे क्या पूछा गया है, अब आपसे पूछा गया बच्चों i is equal to minus pi by four से pi by four, minus pi by four से pi by four g of f x d x. तो g of f x d x में हम इसी को लगा देंगे, two minus x cos x over two plus x cos. ठीक है, प्रॉपर्टी याद आई क्या बच्चों आपको? प्रॉपर्टी याद आई? नहीं याद आई? एक सेकंड मुझे टाइम दीजिए, मैं यहाँ दिखा देता हूँ आपको फिर से। ये सामने ही पड़ा हुआ है, देखिए प्रॉपर्टी, देखिए ब्लू में, देखिए सेवेंथ में, राइट। अगर हमें फंक्शन समझ नहीं आता कि ऑड है या इवन है तो कोई बात नहीं, ओरिजिनल प्रॉपर्टी तो हमारे रेस्क्यू के लिए है ही ना, तो ओरिजिनल प्रॉपर्टी लगा लेते हैं। ऑड इवन होना होगा तो अपने आप ही आ जाएगा वो जो भी होना है। और मैक्सिमम फंक्शन वैसे भी न ही ऑड होते बच्चों और न ही इवन होते। तो अगर हमें क्रिस्टल क्लियर नहीं दिखता, काफी बच्चों को तो दिख गया होगा कि ये फंक्शन ऑड है, जिनको नहीं दिख रहा कोई बात नहीं, आप ओरिजिनल प्रॉपर्टी लगाइए। ओरिजिनल प्रॉपर्टी क्या होती बच्चों, जीरो से पाई बाई फोर, पहले फंक्शन ऐसे ही रहेगा, पहले फंक्शन ऐसे ही रहेगा, उसके बाद प्लस एक्स की जगह माइनस एक्स आ जाएगा। तो आप स्मार्ट बच्चे हो, आपको समझाने की मुझे जरूरत नहीं है कि कॉस जो है वो माइनस खा जाता है, कॉस जो है वो माइनस खा जाता है और एक्स के बाहर माइनस लगा वो तो दिखेगा ही दिखेगा ना। तो हमने कौन सी प्रॉपर्टी यूज की, अभी अभी दिखाया था ना आपको, minus a to f x d x क्या होता है, जीरो टू ए क्या होता है, zero to a f of x plus f of minus t x, zero to a f of x plus f of minus t x. F तो एक रिप्रेजेंटेटिव है, एफ की जगह जी हो गया, एच हो गया, क्या फर्क पड़ता है। बात काम की ये है कि फंक्शन पहले एज इट इज होगा, प्लस फंक्शन में हर जगह एक्स की जगह माइनस एक्स आ जाएगा, और लोअर लिमिट जो है ना वो अब जीरो हो जाएगी। पहले माइनस पाई बाई फोर से पाई बाई फोर था ना, अब हो जाएगा ये जीरो से पाई बाई फोर, अब हो जाएगा ये जीरो से पाई बाई फोर। ठीक है, चलिए, तो जब हम अटक जाते क्वेश्चन में तो हम क्या देखते हैं कि कौन सी चीज हमने यूज यहाँ पर नहीं की है, तो अभी लॉग की प्रॉपर्टी यूज कर सकते हैं। ऐसा इंपल्स कैसे आता है बच्चों, देखो maths में इंपल्स आना बहुत जरूरी है। Maths में आप बिल्कुल एल्गोरिथम नहीं बना सकते कि मैं ऐसा ऐसा करूंगा तो ऐसा ऐसा आएगा, इंट्यूशन के बेसिस पे होता है। तो इंट्यूशन वो किस्मत से नहीं आती, वो इंट्यूशन प्रैक्टिस से आती है, डेडिकेशन से आती है। जितनी प्रैक्टिस की होगी आपने, जितनी चीजों को कंप्लीशन की फीलिंग तक लेकर गए होंगे, तब आपको रियलाइज होगा कि हाँ इस स्टेप के बाद ये होना चाहिए, right. It is easier said than done है, पता है मुझे, लेकिन हर साल कुछ लोग कर पाते हैं और मुझे पूरा यकीन है कि आप भी जरूर कर पाओगे। तो zero to pi by four log की प्रॉपर्टी लगाते हैं। लॉग की प्रॉपर्टी क्या होती है, log a plus log b log a into b हो जाता है, right. Log a plus log b, base अगर सेम है, जो है सेम यहाँ ई है ना, दोनों लॉग के अंदर दोनों एक्सप्रेशन आपस में मल्टीप्लाइड हो जाते हैं। तो लॉग के अंदर अगर दोनों एक्सप्रेशन बच्चों मल्टीप्लाई करेंगे आप, तो क्या होगा ये two minus x cos x over two plus x cos x और two minus x sorry two plus x cos x over two minus x cos x. तो बच्चों को दिख गया होगा कि अंदर तो भैया वन बन रहा है, तो I is equal to zero to pi by four log of one, and what is log of one? Log of one is zero. बच्चों जीरो को इंटीग्रेट करोगे तो जीरो ही मिलेगा ना, बिना काम के फल कैसे मिलेगा? जीरो को इंटीग्रेट करोगे तो कैसे उम्मीद करते हो कि कुछ नॉन जीरो नंबर मिलेगा? डेफिनेट Integral है, आर्बिट्रेरी कांस्टेंट का भी कोई स्कोप यहाँ पर नहीं है। ठीक है बच्चों, तो Integral तो आपका जीरो आ गया। तो हमने पहले समझा कि भैया जी ऑफ एफ एक्स होता क्या है, उसके बाद हमने simple minus a to a वाली प्रॉपर्टी लगा दी। तो आपने देखा बहुत ही फंडामेंटल आपकी नॉलेज होनी चाहिए जी ऑफ एफ एक्स वाली, जो कि सभी की होती है, और माइनस ए टू ए वाला फॉर्मूला पता होना चाहिए, कुछ नहीं चाहिए खास इस क्वेश्चन को करने के लिए। हाँ, बहुत हल्का सा प्रेजेंस ऑफ माइंड जो कि ऑब्वियसली हम सभी में है, तभी हम सभी यहाँ पर बैठे हुए हैं कि हमारा आंसर जीरो आया और जीरो ऑप्शन में नहीं है। ये जानबूझ के हमें गुमराह करने की साजिश है, क्योंकि लॉग ऑफ वन तो भैया जीरो है। ठीक है, तो हमने बेसिक प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन देखा। चलिए और सब टॉपिक का वेरिएशन देखते हैं। तो जो पिछला क्वेश्चन था वो सिर्फ फॉर्मूला बेस्ड था कि फॉर्मूला लगाया काम खत्म हो गया। अब कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं ना जिसे फॉर्मूला लगाकर थोड़ा बहुत काम हो जाता है, बाकी काम आपको इंडेफिनिट इंटीग्रेशन वाला करना पड़ता है, राइट। तो डेफिनेट Integral से थोड़ा बहुत काम हो जाता है बच्चों हमारा, प्लस इनडेफिनिट इंटीग्रेशन भी लगाना पड़ता है। इनडेफिनिट इंटीग्रेशन में हमने नहीं पढ़ाया, आपको पढ़ाएँगे अभी, लेकिन इनडेफिनिट इंटीग्रेशन तो आप स्कूल में वैसे ही पढ़ चुके हो, उसे ज्यादा की जरूरत नहीं पड़ती यहाँ पर। तो डेफिनेट Integral की पहले प्रॉपर्टी तो लगा लेते हैं, फिर देखते हैं कि और हम कहाँ फंसते हैं। तो जीरो से pi by two sine cube x over sine x plus cos x dx, ये आपका Integral है। चौथी प्रॉपर्टी याद है मेरे दोस्तों? चौथी प्रॉपर्टीज क्या थी कि लोअर लिमिट जीरो हो ना तो अपर लिमिट माइनस एक्स लगा देना चाहिए। चौथी प्रॉपर्टी क्या थी मैं एक बार दिखा दूं आपको। चौथी प्रॉपर्टी जो थी ये रही चौथी प्रॉपर्टी। चौथी प्रॉपर्टी देखिए, जब लोअर लिमिट जीरो हो ना तो upper limit minus x apply कर देना चाहिए। हाँ, वो सिर्फ थ्योरी थी। अब हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो इस बात को हम ऐड कर लेते हैं कि जब भी लोअर लिमिट जीरो हो, जब भी लोअर लिमिट जीरो हो तो फोर्थ प्रॉपर्टी लगाओ, ए माइनस एक्स प्रॉपर्टी लगाओ और ओल्ड और न्यू को ऐड कर लो। ओल्ड और न्यू को ऐड कर ली करके देखते हैं। पहले ए माइनस एक्स प्रॉपर्टी आपने लगाया दोस्तों, तो साइन में pi by two minus x लगाएँगे तो कॉस की फॉर्म ले लेगा ना। साइन में pi by two minus x लगाएँगे बच्चों तो कॉस की फॉर्म ले लेगा, तो cos of pi by sine of pi by two minus x cos of x हो गया, sine of x cos x हो जाएगा और कॉस एक्स आपका साइन एक्स हो जाएगा। तो आपको यही तो मैं अभी याद करवा रहा था कि जब भी लोअर लिमिट जीरो हो जब भी लोअर लिमिट जीरो हो तो अपर लिमिट माइनस प्रॉपर्टी लगाओ, ओल्ड न्यू को ऐड कर दो। ओल्ड न्यू को बच्चों हम ऐड करेंगे, ओल्ड न्यू को हम यहाँ पर ऐड करेंगे, राइट, ओल्ड न्यू को हम ऐड करेंगे यहाँ, two I is equal to क्या मिलेगा, zero to pi by two. शुक्र है कि लिमिट वगैरह सेम है और डिनोमिनेटर सेम है। यहां से हमें बूस्ट मिलता है कि भैया हमारी लाइन ऑफ थिंकिंग सही है। Maths में मैं बता दूं आपको, आसान क्वेश्चंस में ठीक है, लेकिन थोड़ा भी स्टैंडर्ड क्वेश्चन होता है ना मेंस में भी, तो हमें थोड़ा इतना आइडिया नहीं दिखता कि क्या होने जा रहा है आगे, तो अपनी इंट्यूशन उसमें काम आती है। तो इंट्यूशन सही ले जा रही है, मैं ये पता चलता है इस बात से कि थोड़ा सिंप्लीफिकेशन होने जा रहा है। कैसे सिंप्लीफिकेशन हो जा, जा रहा है, छोटा बच्चा भी जानता है कि A cube plus B cube का क्या फॉर्मूला होता है, right. A cube plus B cube का फॉर्मूला लिखने की जरूरत ही नहीं है। बाई चांस प्रेशर में अगर आपके दिमाग से ये निकल गया है तो एक बार हम लिख देते हैं, ये फॉर्मूला होता है A cube plus B cube का। तो अगर ये फॉर्मूला यहाँ पर लगाएंगे तो A plus B, A square plus B square minus A square plus B square minus A B, और डिवाइड बाई भैया sine x plus cos x तो है, इतना अच्छा मौका मिला है तो हम गंवाएंगे थोड़ी ही ना। कौन सा मौका मिला है, इन दोनों का आपस में कैंसिल कर देने का। Two y is equal to zero to pi by two one minus sine two x by two. हमने sine two x by two क्यों लिखा, ताकि ये इजीली इंटीग्रेबल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए। अब आसानी से इसको इंटीग्रेट किया जा सकता है ना। आसानी से कैसे इंटीग्रेट करें, वन का Integral x हो जाएगा, वन का Integral x हो जाएगा, और मुझे इसका इंटीग्रेशन समझाने की आपको जरूरत नहीं है कि साइन का Integral पहले तो माइनस कॉस होता है, फिर x का जो कोएफिशिएंट है वो नीचे डिवाइड में भी आ जाता है, एक टू पहले से पड़ा हुआ है, एक x का कोएफिशिएंट टू एक्स्ट्रा आ जाएगा और साइन हो जाएगा माइनस कॉस। इन सब बातों का ध्यान रखते हुए बच्चों ये रिजल्ट नहीं बनेगा क्या? तो लिमिट कहां से कहां डालनी है, जीरो से पाई बाय टू डालनी है। ध्यान रहे ये आंसर टू आई का है और आपको आंसर आई का चाहिए, टू से डिवाइड करना मत भूलना, सारी मेहनत पर पानी फिर जाएगा नहीं तो। तो केयरफुलनेस बहुत जरूरी है। तो आप क्या करते हो नहीं पढ़ने के टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट है। नहीं पढ़ने के टाइम पे वर्चुअल वर्ल्ड से अलूफ रहोगे ना, वर्चुअल वर्ल्ड मतलब समझते हो आप मेरे से बेटर, तो इस तरीके की गलतियां होने की गुंजाइश बहुत कम हो जाती है। थोड़ी बहुत तो हो जाती है, लेकिन कम जरूर हो जाती है, राइट। अब वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं, पाई बाय टू डाला तो pi by two, right, pi by two डाला तो पाई बाय टू हो गया, सॉरी कॉस एंगल तो cos 2x ही रहेगा, नीचे फोर आ गया, एंगल तो cos 2x ही रहेगा। X को पाई बाय टू डाला तो माइनस वन हो गया, माइनस वन बाई फोर। ये जो रिजल्ट है ना यार, वो x को पाई बाय टू डालने का नतीजा है। ये जो रिजल्ट है मेरे दोस्तों, वो x को पाई बाय टू डालने का नतीजा है। अब x को जरा जीरो भी डाल के देख लेते हैं, ये x को जीरो डालने का नतीजा है, तो टू वाई क्या हो गया, pi by two minus two by four, two by four को वन बाई टू लिख दें तो फाइनली, फाइनली आपका जो आई हो गया वो टू को उधर शिफ्ट करके आएगा ना, वो हो जाएगा pi minus one by four. Answer तो मैच कर ही लेंगे, एक बार हम देखते हैं हमने क्या किया। यहाँ पर हमने थोड़ी सी प्रॉपर्टी लगाई, थोड़ी सी प्रॉपर्टी लगाई। कौन सी प्रॉपर्टी लगाई कि जब लोअर लिमिट जीरो है ना तो upper limit minus x property लगाइए और ओल्ड न्यू को ऐड कर दीजिए। वो प्रॉपर्टी हमने लगाई, ओल्ड न्यू को ऐड किया, थोड़ा सिंप्लीफाई हुआ, उससे हमारी उम्मीद जगी, उससे थोड़ी होप आया हमें अच्छा हम ठीक हैं, सही रास्ते पर जा रहे हैं। उसके बाद जो हम तो थोड़ा मोड़ा फॉर्मूला लगाया तो पता चला कि आगे कुछ नहीं, सिंपल सा इंटीग्रेशन है। लेकिन ये बात भूलेंगे नहीं बच्चों कि लेफ्ट साइड में आई नहीं चल रहा, लेफ्ट साइड में टू आई चल रहा है, क्योंकि आपने फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को ऐड किया है। अगर आप भूल जाओगे तो नोट कर सकते हो, आपने फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को ऐड किया है तभी तो टू आई आया है, राइट। अब आंसर क्या आया था हमारे बच्चों, आंसर आया था pi minus one by four. आप देख रहे हो ऑप्शन ए, अगर टू से डिवाइड करना भूल जाओगे तो कितनी बड़ी गलती हो जाएगी, राइट। तो केयरफुलनेस बहुत जरूरी है कंटेंट के साथ साथ। तो दो क्वेश्चन में निकल के देख लिए। एक क्वेश्चन था प्योर जो थ्योरी होती है उस पर बेस, दूसरा क्वेश्चन था कि थोड़ी बहुत थ्योरी लगाई और बाकी काम इनडेफिनिट इंटीग्रेशन से कर लिया। ये क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे हैं, ये और एक और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जिसमें एरिया के बारे में थोड़ी बात करेंगे, राइट। अब एरिया में देखिए, एरिया में क्या होता है ना, मैं स्टेप्स आपको वर्बली बता देता हूँ, नोट कर सकते हो आप। स्टेप क्या होता है, सबसे पहले तो आप, सबसे पहले तो आप ये कर्व्स प्लॉट करते हैं और पॉइंट्स ऑफ इंटरसेक्शन फाइंड करते हैं। सबसे पहले तो आप कर्व्स प्लॉट करते हैं और पॉइंट्स ऑफ इंटरसेक्शन फाइंड करते हैं, राइट। चलो पहले वो काम कर लेते हैं। तो कौन कौन सा कर्व प्लॉट होगा, कर्व प्लॉट होगा एक y is equal to x square का और एक कर्व प्लॉट होगा y equal to x plus two का। दोनों ही हमारे लिए बहुत आसान है। y equal to x square तो रटा रटाया है और y equal to x plus two तो हमने पढ़ाया भी नहीं है आपको, तो नाइन टेंथ में आप पहले से पढ़ के आए हो। तो y equal to x square का ग्राफ देखेंगे तो y equal to x square का ग्राफ तो बहुत ही रटा रटा होता है। ये हो रहा y equal to x square का graph. Y equal to x plus two देखेंगे दोस्तों तो ये ऐसा कुछ y equal to x plus two निकल जाएगा। तो आपको क्या सिखाया गया है, क्या सिखाया जा रहा है रादर, ये सबसे पहला स्टेप होता है plot the curves and find the points of intersection. अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप लिख सकते हैं, नहीं वर्बली याद करना चाहें तो कर सकते हैं, तो बहुत अच्छी बात है। नहीं याद रहेगा वर्बली तो लिख लीजिए, रिस्क मत लीजिए। पहला स्टेप है plot the curves and find the points of intersection.
तो प्लॉट तो कर लिया हमने कर अब चलिए इंटरसेक्शन पॉइंट फाइंड करते हैं। इंटरसेक्शन के पॉइंट के लिए ये दोनों आपस में इक्वल होने चाहिए, एक्स स्क्वायर और एक्स प्लस टू आपस में इक्वल होने चाहिए। इसका मतलब x square minus x minus two zero हो जाएगा, तो x minus two x plus one zero हो जाएगा। तो बहुत आसानी से समझ में आ जाता है कि ये पॉइंट माइनस वन है और ये पॉइंट टू, ठीक है। ये था पहला step, plot the curves and find the points of intersection. जो दूसरा स्टेप होता है बच्चों, दूसरा स्टेप होता है मार्क द अप्रोप्रिएट एरिया। उस एरिया को आइडेंटिफाई करो जो फाइंड करने के लिए बोला गया है। क्लियर कट ये वाला एरिया बोला गया है और कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती एरिया आइडेंटिफाई कर पाना, राइट। कोशिश करना कि जो आप एरिया आइडेंटिफाई करो, दो रूल फॉलो करो। एक तो जितनी बाउंड्रीज गिवन हो वो सारी इन्वॉल्व हो, जितनी बाउंड्रीज गिवन हो वो सारी इन्वॉल्व हो, प्लस जितने सारे सर्फेसेस कॉन्केव हो सके उतना अच्छा हो। कॉन्केव मतलब जो दीवार, जैसे इस, इसमें, इस रूम में बैठा हुआ बंदे को ये जो दीवार है ऑरेंज कलर वाली, वाइट कलर वाली, वो उसके दूर जाती हुई दिखेगी, उससे दूर जाती हुई दिखेगी, इसको बोलते हैं कॉन्केव। आप सोचो रूम के अंदर बैठो, दीवार आपकी तरफ आती हुई दिखी तो वो कॉन्वेक्स हो जाएगा। ऐसा रूम पसंद करते हैं क्या? नहीं पसंद करते ना। खैर जोक्स अपार्ट, दो रूल्स क्या क्या होंगे कि सारी बाउंड्रीज जो इन्वॉल्व है ना वो सारी बाउंड्रीज होनी चाहिए, और जो एरिया है ना उसमें जितने कॉन्केव सरफेस, जो होल्डिंग सरफेसेस हैं वो जितनी ज्यादा हो उतना बढ़िया है। खैर इतनी ज्यादा दिक्कत मेंस जैसे एग्जाम में आती नहीं है, तो बहुत माथा पच्ची करने की आपको जरूरत नहीं है, आपको एरिया आराम से दिख जाएगा ये कौन सा एरिया एग्जामिनर चाह रहा है निकलवाना। अब दूसरा स्टेप भी पूरा। तीसरा स्टेप होता है कि use appropriate formulation. Appropriate formulation मतलब या तो अपर माइनस लोअर यूज कर लो या राइट माइनस लेफ्ट यूज कर लो। आपको दिखाया था मैंने यहाँ पर, मैंने दिखाया था, दो फॉर्मुलेशन दिख रहे हैं आपको, एक अपर लोअर का दिख रहा है, एक राइट लेफ्ट का दिख रहा है। तो जो ज्यादा अप्रोप्रिएट लगता है ना बच्चों वो आप लिख सकते हैं यहाँ से। तो मैं आखिरी बार रिपीट करता हूँ क्या क्या करना होता है। पहले ग्राफ बनाकर इंटरसेक्शन पॉइंट फाइंड करने होते हैं, फिर वो एरिया आइडेंटिफाई करना होता है जो आप फाइंड करने की कोशिश कर रहे हो, और उस एरिया को फाइंड करने के लिए इन दोनों में से जो बढ़िया टूल होगा उसको इस्तेमाल करना रहता है, ठीक है। तो अगर हम ऐसा करेंगे, ऐसा करने की कोशिश करेंगे तो clear cut upper minus lower का केस है। तो बच्चों अपर का जो नाम है, अपर का नाम क्या है, minus to x plus two. Lower का जो नाम है, लोअर का नाम सीधा सीधा एक्स स्क्वायर है। तो अगर हम फॉर्मुलेशन लगा दें तो हमारा जो एरिया होगा शेडेड एरिया वो हो जाएगा माइनस वन से टू। आपको याद है मैंने सिखाया था कि जब अपर माइनस लोअर करोगे तो स्कैनिंग एक्स की डायरेक्शन में होगी। तो स्कैन माइनस वन पे करना शुरू किया इसने, करते करते स्कैन कहाँ तक कर दिया, टू तक। और जहां पे टू पे स्कैनिंग खत्म की ना तो हमारा एरिया भी सारा कवर हो गया। तो माइनस वन से टू तक, माइनस वन से टू तक अपर माइनस लोअर, माइनस वन से टू तक अपर माइनस लोअर। भैया अपर है क्या, अपर है एक्स प्लस टू, लोअर क्या है एक्स।
अपर है एक्स प्लस टू, लोअर है एक्स स्क्वायर। ठीक है दोस्तों, अब इसको हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा, राइट। कैलकुलेट तो आप मेरे से बेटर कर सकते हो। तो कैलकुलेशन करने जाएं अगर तो x का integral x square by two होता है, टू का integral टू एक्स होता है, एक्स स्क्वायर का एक्स क्यूब बाई थ्री होता है, और आपको फिर लिमिट डालनी होगी, राइट, लिमिट डालनी होगी। मैं एक ये करके दिखा देता हूँ, आगे से ऐसा कुछ आएगा तो आप करिएगा, राइट। कैलकुलेशन के स्टेप को लाइटली नहीं लेना है, सारी मेहनत बेकार है। कैलकुलेशन के स्टेप को आप ढंग से एग्जीक्यूट नहीं कर सकते तो कुछ भी करने का फायदा नहीं है, रादर टाइम खराब करो, दूसरा क्वेश्चन कर लो। कैलकुलेशन कैसे ठीक होगी? कैलकुलेशन ना अपने आप से बोलोगे ना एग्जामिनेशन जाने समय की, जो आइडियाज नए आए वो तो अलग बात है, लेकिन आता हुआ क्वेश्चन तो मैं स्किप नहीं करूंगा, आता हुआ क्वेश्चन तो मैं गलत नहीं करूंगा, ये बोलोगे ना तो थोड़ा फर्क पड़ता है। एनालॉजी बहुत ही सिंपल है यार। देखो जब पहाड़ों में गाड़ी जाती है और लिखा होता है कि घर पे बच्चे आपका इंतजार कर रहे हैं, तो किस गधे को नहीं पता कि घर पे लोग उसका इंतजार कर रहे हैं, फिर भी वो पढ़ने से बंदा अलर्ट हो जाता है। तो ऐसी एग्जामिनेशन थर्ड पार्टी बन के आपको खुद को अलर्ट करना है कि ठीक से करो, गलत नहीं होना चाहिए। ऐसा करने से कुछ गलतियां तो जरूर कम हो जाएंगी। खैर सॉल्व करके देखते हैं इसको। वेल कुछ नहीं करना, वैल्यू डालनी है, टू का स्क्वायर टू हो जाएगा, plus four minus eight by three, ये टू डालने का नतीजा है, minus one by two minus two, ये माइनस वन डालने का नतीजा है। ठीक है, तो सॉल्व करते हैं, दो चार छः, यहाँ प्लस दो आठ आ जाएगा, आठ minus eight by three minus one by two minus one by three. तो बच्चों eight by three one by three combine करके नाइन बाई थ्री जो कि थ्री हो जाएगा, तो five minus one by two basically nine by two बनता है। मैंने सिर्फ कैलकुलेशन किया ताकि आपको ये इंपॉर्टेंस समझ में आ जाए कि क्वेश्चन में कैलकुलेशन करके अगर आप आंसर मार्क नहीं करोगे तो मेन जैसे एग्जाम में करने का फायदा नहीं है। एडवांस में एक आइडिया वाली बात आती है कि ठीक है आइडिया आ गया तो क्वेश्चन हो ही जाएगा। मेंस में ऐसा नहीं होता, मेंस में आइडिया तो ऑलमोस्ट सबका आ ही जाता है, एग्जीक्यूशन आप सही से आखिरी तक कर पाते हो कि नहीं वो बहुत जरूरी होता है। ठीक है बच्चों, चलिए एरिया चूंकि एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है तो उसके दो क्वेश्चंस कर लेते हैं पहले हम। बड़े question, area and square units of region bounded by the curves, दो कर्व्स है। तो अब यहाँ पर एक और टेस्टिंग आपकी क्या हो रही है, एक और टेस्टिंग हो रही है कि ये जो कर्व है ना इसका आप कुछ कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो। बिल्कुल कर सकते हैं। X प्लस वन की जो साइन स्कीम है माइनस वन की अबाउट, ऐसे कर सीखा होगा ना आपने कि x प्लस वन जो है वो माइनस वन के राइट में प्लस साइन अटेन करता है, माइनस वन के लेफ्ट में माइनस साइन अटेन करता है। कहने का मतलब कि माइनस वन से बड़ा कुछ एक्स डालोगे तो मॉड के अंदर जो नंबर है वो पॉजिटिव आएगा, मॉड कुछ नहीं करेगा उसके ऊपर। तो माइनस वन से पीछे कुछ और हो रहा है, माइनस वन से राइट में कुछ और हो रहा है। माइनस वन से पीछे क्या हो रहा है, माइनस वन से छोटा कोई नंबर डालो और डाल के देखो, माइनस वन छोटा, चलो माइनस टू डालते हैं, तो माइनस टू डाला हमने तो माइनस टू प्लस वन कितना हो गया, माइनस वन। माइनस वन का मॉड कितना हो गया, वन।
तो माइनस वन से वन कैसे आया होगा? माइनस वन से वन कैसे आया होगा? माइनस छीन लिया होगा या माइनस प्यार से दे दिया होगा? छीनना थोड़ा हमें ठीक सा काम नहीं लगता, तो हम नॉन वायलेंस में बिलीव करते हैं, हम प्यार से एक माइनस उसे दे देते हैं। ठीक है बच्चों, और माइनस वन के राइट में, माइनस वन के राइट में क्या होगा? माइनस वन के राइट में मॉड के अंदर वाली क्वांटिटी ऑलरेडी पॉजिटिव है, तो मॉड कुछ नहीं करेगा, मॉड वैसे का वैसा उसे जाने देगा, राइट। ऐसे करके मॉड को तोड़ना तो आपने सीखा होगा ना, एज्यूमिंग की नॉलेज है आपके पास। अब हम आगे बढ़ते हैं, तो सबसे पहला स्टेप होता है कि plot the curves and find the points of intersection. तो हम कर्व प्लॉट कर रहे हैं, तो ये जो x प्लस वन का मॉड वाला कर्व है यार, वो प्लॉट करोगे बच्चों तो आपको ऐसा कोई कर्व दिखेगा। नाम भी लिख सकते हो आप, ये माइनस एक्स माइनस वन है और ये एक्स प्लस वन, नाम लिखना चाहो तो नाम भी लिख सकते हो, ठीक है। नाम लिख देंगे एक बार, दोनों कर्व्स बना लेते हैं उसके बाद, ठीक है। अब जो दूसरा टू की पावर एक्स है, अब जो दूसरा टू की पावर एक्स है, देखो इतनी बेसिक नॉलेज तो आपको पता होनी चाहिए कि एक्सपोनेंशियल ग्राफ है, बेस वन से बड़ा है तो ग्राफ राइजिंग होगा। जो ग्राफ राइजिंग होगा ना यार, वो ऐसा कुछ होगा। जीरो पे तो ये भी वन पे आएगा, जीरो पे तो ये भी वन पे आएगा। उसके बाद ये बहुत तेजी से मुड़ता है, बहुत स्टीपली मुड़ता है, एक्सपोनेंशियल है ना तो बहुत स्टीपली मुड़ता है। तो हमारे लीनियर कर्व, हमारे लाइन वाले कर्व को तो ये कट कर ही जाएगा, राइट। लाइन वाले कर्व को तो ये कट कर ही जाएगा। अब क्वेश्चन पढ़िए ध्यान से बच्चों, क्या लिखा है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में एरिया पूछा है। तो यार फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो एरिया शेडेड होगा वो फाइंड करना बहुत आसान है ना। तो दिक्कत किस बात की है? दिक्कत इस बात की है कि इसका एक्स तो पता है हमें, लेकिन इस पॉइंट का भैया एक्स क्या है वो समझ में थोड़ा कम आ रहा है। तो ये थोड़ा बाय इंस्पेक्शन से करना पड़ेगा, क्योंकि एक्सपोनेंशियल और अलजेब्रा को सॉल्व करने का तो कोई तरीका हमारे पास है ही नहीं, बाय इंस्पेक्शन ही सॉल्व करना पड़ेगा। कंप्यूटर भी जो बाद में सॉल्व करता है ना, तो अप्रोक्सीमेशन से वो एरर को इतना कम कर देता है, लगता है कि उसने सॉल्व कर दिया। एक्चुअली इसको सिर्फ अप्रोक्सीमेट कर सकते हैं, सॉल्व पूरा कर भी नहीं सकते। तो हमें चाहिए टू की power x is equal to x plus right. ये जो आर्म है इसका नाम क्या है? इसका नाम एक्स प्लस वन है ना। ध्यान से देखिएगा बच्चों, जो लेफ्ट वाली आर्म है उसका नाम एक्स प्लस वन नहीं था। तो लेफ्ट वाली आर्म के साथ अगर आपको ये वाला, ये वाला पॉइंट चाहिए होता, सो जहां मैं अभी ये मार्क कर रहा हूँ लेफ्ट साइड में सेकंड क्वाड्रेंट में देखिए, अगर ये वाला पॉइंट चाहिए होता तो आपको टू एक्स को, टू की पावर एक्स को एक्स प्लस वन के साथ इक्वेट नहीं करना था। अगर यार आपको ये सेकंड क्वाड्रेंट वाला पॉइंट चाहिए था बच्चों, तो आपको टू की पावर एक्स को एक्स प्लस वन से इक्वेट नहीं करना था, टू की पावर एक्स को minus of x plus one से इक्वेट करना था, rather minus x minus one से इक्वेट करना था। तो ये पूरा डिपेंड करता है कि कौन से आर्म के साथ आप सॉल्यूशन देख रहे हो, इसलिए आर्म पहचाना बहुत जरूरी है मॉड जैसे फंक्शंस, ठीक है। तो आप देखिए बाय इंस्पेक्शन सोचिए, एक जीरो तो एक्स इक्वल टू जीरो तो सेटिस्फाई करता ही करता है।
और बच्चों एक्स इक्वल टू वन भी करता है। किस्मत अच्छी है हमारी, ज्यादा कोई पंगा वाला पॉइंट आया नहीं यार। कोई हिट एंड ट्रायल के लिए आपको पॉइंट बोला जाएगा तो वन तो ट्राई करोगे ना, वैसे भी हिट एंड ट्रायल के लिए आपको पॉइंट बोला जाएगा बच्चों तो वन तो आप ट्राई करेंगे ही, राइट। तो ठीक है, वन पे देखो दोनों फिट, दोनों फिट बैठ गए, दोनों टू आ गए। किस्मत अच्छी है हमारी, राम राम। अब आगे बढ़ते हैं कि हमने अपर, अब क्या स्टेप होता था, पहला स्टेप होता था कि draw the curves and find the points of intersection कर लिया। दूसरा स्टेप होता था find the appropriate area, appropriate area बिल्कुल सामने खड़ा है हमारे। तीसरा स्टेप होता था ये डिसाइड करो कि अपर माइनस लोअर करोगे या राइट माइनस लेफ्ट करोगे। अपर माइनस लोअर करने के लिए फंक्शन ऑफ एक्स चाहिए था जो कि है, राइट माइनस लेफ्ट करने के लिए फंक्शन ऑफ वाई चाहिए था। बनाया जा सकता है लेकिन क्यों माथा पच्ची करें, जब फंक्शन ऑफ एक्स ही दे रखा है तो बहुत अच्छी बात है। इसका नाम क्या है, इसका नाम है एक्स प्लस वन, ऑलरेडी हम एक बार लिख चुके हैं, और इसका नाम है टू की पावर एक्स। तो यार जो एरिया होगा वो स्ट्रेट अवे ऐसे ही नहीं लिखा जाएगा क्या, लोअर लिमिट जीरो से upper limit one, lower limit zero से अपर लिमिट वन, अपर जो कि एक्स प्लस वन है माइनस लोअर जो कि टू एक्स, राइट। इंटीग्रेट करना पड़ेगा इसको, राइट। इंटीग्रेट आप कर सकते हो ना, चलिए करके देख लेते हैं फटाफट। तो x का integral x square by two होता है, वन का Integral x होता है, टू की पावर x का Integral टू की power x divide by log of two with base e होता है, और लिमिट डालनी है जीरो से। तो पहले देखते हैं कि वन डालने का क्या नतीजा होता है। वन डालते हैं तो ये वन बाई टू हो जाता है, plus one minus two divide by log two with base one डालने का ये नतीजा होता है। जीरो डालने का क्या नतीजा होता है, जीरो प्लस जीरो माइनस वन बन जाता है, minus one by log two with base e, right. तो फाइनली इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, माइनस को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो ये three by two minus one by log two with base e हो जाएगा ना, right. Three by two minus one by two one by log two with base e हो जाएगा। तो कुछ खास नहीं किया हमने यहाँ पर, बस सिंपल कैलकुलेशन किया और उसके पहले जो सिंपल कॉन्सेप्ट्स थे उसको अप्लाई कर दिया, जो सिंपल कॉन्सेप्ट्स थे उसको अप्लाई कर दिया, राइट। तो हमने अब क्या किया, हमने एक प्योर डेफिनेट Integral का क्वेश्चन कर लिया, एक डेफिनेट Integral इनडेफिनिट Integral का मिक्स क्वेश्चन कर लिया, एरिया के दो क्वेश्चन कर लिए, और कौन-कौन सी अलग वेराइटी है चलिए उसको भी एक्सप्लोर कर लेते हैं, ताकि एग्जाम में क्वेश्चन आए तो हमसे मिस होने का कोई चांस हो ही, ठीक है। तो डेरिवेटिव ऑफ Integral का क्वेश्चन है। तो डेरिवेटिव ऑफ Integral में, डेरिवेटिव ऑफ Integral में क्या होता है कि डेरिवेटिव ऑफ Integral में पहले तो ये फॉर्मूला सीखना होता है, क्या होता है डेरिवेटिव ऑफ Integral. तो derivative of Integral, derivative of Integral, तो हमें जिसको डिफरेंशिएट करना है ना, हमें जिसको डिफरेंशिएट करना है वो खुद एक Integral है, राइट। हमें जिसको डिफरेंशिएट करना है वो खुद एक Integral है। तो ये तब यूज होता है फॉर्मूला जो हमें जिसके रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है, लिमिट्स उसके फंक्शन है, लिमिट्स उसके फंक्शन है और वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन को उससे कोई लेना देना नहीं है, और वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन को उससे कोई लेना देना नहीं है, और वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन को उससे कोई लेना देना नहीं है। तो होता क्या है कि वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन की जगह अपर लिमिट रखते हैं, अपर लिमिट के डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन की जगह लोअर लिमिट रखते हैं, लोअर लिमिट के डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई करते हैं, राइट। ये चीज आपको याद कर लेनी है। अब देखिए इसमें अगर कोई भी लिमिट जीरो हुई, कोई भी लिमिट जीरो हुई बच्चों, तो उसका डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा, तो दोनों में से एक एक्सप्रेशन वैसे ही कम हो जाएगा, राइट। तो ज्यादातर केसेस में आप देखोगे ना कि एक लिमिट इसमें से कांस्टेंट ही होती है, तो कोई भी लिमिट जीरो हुई तो उसका डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा, तो बात ही खत्म हो जाएगी। इस क्वेश्चन में क्या काम है, चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। अगर हम, अगर हम इस क्वेश्चन पे को देखें ध्यान से, तो अगर हम इस क्वेश्चन को देखते हैं तो हम कह सकते हैं कि limit x approaches to six to f x two t d t, इसको ऊपर कर दिया और x का इंटीग्रेशन से कोई लेना देना नहीं था, x का इंटीग्रेशन से कोई लेना देना नहीं था, तो x को उसके बाहर निकाल दिया। तो साफ साफ है बच्चों कि जीरो बाई जीरो की फॉर्म है, राइट। साफ साफ है कि ये जीरो बाई जीरो की फॉर्म आ रही है। तो जीरो बाई जीरो की फॉर्म आ रही है तो हम एल एच लगा सकते हैं ना। एल एच पे क्या होता है, ऊपर भी डिफरेंशिएट करते हैं, नीचे भी डिफरेंशिएट करते हैं। अब बच्चों ऊपर जो आप डिफरेंशिएट करोगे तो आप जिस चीज को डिफरेंशिएट कर रहे हो वो एक, आप जिस भी चीज को डिफरेंशिएट कर रहे हो वो एक Integral है, तो हमें यूज करना पड़ेगा डेरिवेटिव ऑफ Integral. तो डेरिवेटिव ऑफ Integral में क्या करते हैं कि वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन की जगह अपर लिमिट रखते हैं, अपर लिमिट के डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन की जगह लोअर लिमिट रखते हैं और लोअर लिमिट के डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई करते हैं। लोअर लिमिट चूँकि कांस्टेंट है तो उसका डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा और x का डेरिवेटिव तो सीधा सीधा वन है। अच्छा, आपको अगर ये समझने में दिक्कत है कि ऊपर जीरो बाई जीरो की फॉर्म क्यों हुई, तो देखिए X अप्रोचेस टू पे डिनोमिनेटर जीरो को अप्रोच कर ही रहा है। न्यूमरेटर में देखिए लोअर लिमिट सिक्स है और अपर लिमिट एफ ऑफ टू को अप्रोच करेगी। आई एफ ऑफ टू को अप्रोच करेगी मतलब अपर लिमिट सिक्स को अप्रोच करेगी। लोअर लिमिट सिक्स है, अपर लिमिट सिक्स को अप्रोच करेगी तो सिक्स से सिक्स मतलब कुछ काम हुआ ही नहीं, तो पूरा Integral का जो आंसर आएगा ना बच्चों वो जीरो हो जाएगा, राइट। तो अगर किसी को दिक्कत है उस बात को समझने में कि भैया जीरो बाई जीरो की फॉर्म कहाँ से आ गई, उनके लिए था। अब हम कहाँ पर हैं, हमारा आंसर है लिमिट एक्स अप्रोचेस टू, हमारा आंसर है limit x approaches to two into f x into f dash x. अब भैया एफ ऑफ टू तो हम जानते हैं सिक्स होता है, लेकिन एफ डैश टू के बारे में कुछ हम नहीं जानते, तो इससे ज्यादा हम कुछ नहीं बता सकते इस क्वेश्चन के बारे में, और ये ऑप्शन में दिया हुआ है, राइट। तो आपने डेरिवेटिव ऑफ Integral सीखा। डेरिवेटिव ऑफ Integral में क्या होता है, डेरिवेटिव Integral में आपने देखा कि जिसके रिस्पेक्ट में आप डिफरेंशिएट कर रहे हो, अगर लिमिट्स में वो प्रेजेंट है तो वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन में पहले अपर लिमिट की जगह अपर लिमिट को रिप्लेस करते हैं, अपर लिमिट आ जाता है वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन की जगह और उसका डेरिवेटिव मल्टीप्लाई हो जाता है, माइनस वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन की जगह लोअर लिमिट आ जाता है और लोअर लिमिट का डेरिवेटिव मल्टीप्लाई हो जाता है, राइट। चलिए और देखते हैं कि और क्या नया पढ़ने लायक है। एक ये लिमिट ऑफ ए सम होता है बच्चों, limit of a sum, right. एक होता है limit of a sum. Limit of a sum में, लिमिट ऑफ ए सम में क्या होता है कि देखो चार चीजें होनी चाहिए, अच्छे सीख लीजिए। लिमिट एन अप्रोचेस इन्फिनिटी होना चाहिए, वन बाई एन होना चाहिए, एक सिग्मा होना चाहिए जो आर इनिशियल से शुरू, शुरू होता है आर फाइनल तक जाता है, और जो फंक्शन है ना वो सारा सारा आर बाई एन का होना चाहिए। ये चार चीजें एज इट इज होनी चाहिए, नहीं है तो मेहनत करके आप बनाओगे, और हैं तो उसके बाद इसका क्या फायदा उठाओगे आप वो देख लेते हैं। पहले इन चारों चीजों को नॉमिनेट कर देते हैं। ये चार चीजें एज इट इज होनी चाहिए। अगर ये चार चीजें एज इट इज हैं बच्चों, अगर ये चार चीजें एज इट इज हैं तो इसका जो आंसर है ना वो कन्वर्ट हो जाता है integral a to b f x d x. अब ये ए बी और एक्स कहाँ से आसमान से टपक पड़ा, तो ए जो होता है ना बच्चों वो होता है limit n approaches infinity r initial by n, b होता है limit n approaches infinity r final by n, और आर बाई एन को हम एक्स से रिप्लेस कर देते हैं, आर बाई एन को बच्चों हम एक्स से रिप्लेस कर देते हैं, ठीक है। तो ऐसा करने से, ऐसा करने से जो Integral बनता है ना उसका आंसर इस लिमिट ऑफ ए सम से मैच कर जाता है, राइट। ऐसा करने से जो आंसर बनता है ना उसका आंसर लिमिट ऑफ ए सम से मैच कर जाता है, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन में करके देख लेते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है हमारा, ये जो क्वेश्चन है बच्चों हमारा, इसमें देखिए। तो अब एल I am अपनी सही जगह पर है, ठीक है, एल I am अपनी सही जगह पर है। अब जरा गौर से देखिए बच्चों कि n की पावर फोर बाय थ्री सब में नीचे पड़ा हुआ है, तो अगर हम एक n बाहर निकालेंगे, अगर एक n बाहर निकालेंगे वन बाई एन, तो पहली बात तो हमारा जो फॉर्मेट है वो बनना शुरू हो जाएगा, लिमिट ऑफ सम का टेम्पलेट बनना शुरू हो जाएगा। दूसरी बात कि जो अंदर है ना वो सिग्मा के फॉर्म में कन्वर्ट होने लग जाएगा। कैसे? N प्लस वन की power one by three divide by n की power one by three, n plus two की power one by three divide by n की power one by three, all the way up to last वाले को n प्लस, लास्ट वाले को हम लिख सकते हैं ना टू एन को n प्लस एन की power one by three divide by n की पावर वन बाई थ्री। ठीक है बच्चों, ऐसे हम लिख सकते हैं। ऐसे लिखने से क्या फायदा होगा, ऐसे लिखने से क्या फायदा होगा कि अब देखिए ये किस फॉर्म का बनता है, limit n approaches infinity, limit n approaches infinity one by n sigma r अगर वन से शुरू हो एन तक खत्म हो, तो आपको अगर एन की पावर वन बाई थ्री को अंदर भेज दो, एन की पावर वन बाई थ्री को अंदर भेज दो, या चलो ऐसा करते हैं सिग्मा के पहले एक और बार इसको थोड़ा एक्सपैंड करके लिख लेते हैं। एन की पावर वन बाई थ्री को आप अंदर भेज दीजिए, तो पहली टर्म बनती है one plus one by n की पावर वन बाई थ्री, दूसरी टर्म बनती है one plus two by n, हमने क्या किया एन की पावर वन बाई थ्री को ना अंदर भेज दिया, और लास्ट टर्म बनती है one plus n by n की पावर वन बाई थ्री। बच्चों इतना काफी है, अब आप आराम से जनरलाइज कर सकते हैं। अब आप बोल सकते हैं ना कि limit n approaches infinity one by n, r one से शुरू होता है और एन तक खत्म होता है, और one plus r by n की पावर वन बाई थ्री। अब देखिए सारी चीजें बिल्कुल सही जगह पर है ना। जो हमारा लिमिट ऑफ सम का कॉन्सेप्ट था उसमें ये पहली चीज है, ये दूसरी चीज है, ये तीसरी चीज है, ये चौथी चीज है, राइट। एक बार देख लीजिए, फिर मैं ऊपर भी दिखा देता हूँ बच्चों आपको। ऊपर देखिए यहाँ पर, ये देखिए, दिखा आपको चारों चीजें बिल्कुल एक लिमिट है, वन बाई एन है, आर इनिशियल से आर फाइनल तक है, और जो फंक्शन है ना बच्चों वो सिर्फ आर बाई एन का है। अगर ऐसा है तो हम ए और बी पहले तो फाइंड कर लेंगे और उसको Integral के फॉर्म में लिख देंगे। तो ए क्या होगा, limit n approaches infinity r initial जो कि वन है, वन बाई एन कहाँ अप्रोच करेगा, जीरो को। बी क्या होगा, limit n approaches infinity n by n r final by n, ये वन हो जाएगा। और जो फंक्शन हो जाएगा बच्चों वो वन प्लस एक्स की पावर वन बाई थ्री हो जाएगा ना, जहाँ आर बाई एन को हमने एक्स से रिप्लेस कर दिया है। तुम्हारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा integral zero to one, one plus x की power one by three d x. Simple सा Integral बना, आराम से सॉल्व कर लेंगे तो वन प्लस एक्स की पावर फोर बाई थ्री हो जाएगा, और यहाँ फोर।
थ्री लिमिट कहाँ से कहाँ डाली जाएँगी बच्चों? जीरो से वन लिमिट डाली जाएँगी। जब जीरो से वन लिमिट डाली जाएँगी तो ये क्या बन जाएगा? थ्री बाई फोर तो बाहर कांस्टेंट की तरह बिहेव करेगा। वन डालने पर टू की पावर वन बाई टू की पावर फोर बाई थ्री बन जाएगा और जीरो डालने पर वन बन जाएगा। तो ऑप्शन मैच करना चाहिए ना, बिल्कुल करेगा। थ्री बाई फोर बिल्कुल मैच करेगा। कौन सा ऑप्शन मैच करेगा बच्चों? तो लिमिट ऑफ सम का कॉन्सेप्ट आप समझ लीजिए। ये चारों चीजें बिल्कुल एक ऐसी की ऐसी हैं तो हम अपना इंटीग्रेशन का फंडा लगा सकते हैं, डेरिवेशन वगैरह में नहीं जाना हमें। और अगर ये चारों ऐसी नहीं है तो हम मेहनत करके उसको इसमें कन्वर्ट कर सकते हैं, राइट। कैसे कन्वर्ट किया उसका एक एग्जांपल आपको दिखाया, बाकी आप प्रीवियस से प्रैक्टिस करोगे तो आपको कुछ क्वेश्चन दिखेंगे। लेकिन मेंस में ना ऐसे कोई बहुत मुश्किल क्वेश्चंस नहीं आते, ऐसी कोई दिक्कत आपको होने वाली है नहीं, ठीक है बच्चों। चलिए अब एक और छोटा सा टॉपिक रह गया, एस्टिमेशन, राइट। एक और छोटा सा टॉपिक बच्चों एस्टिमेशन का। तो एस्टिमेशन में क्या होता है, एस्टिमेशन देख लेते हैं। एस्टिमेशन में क्या होता है, एस्टिमेशन में ये होता है कि अगर कोई फंक्शन किसी दूसरे फंक्शन से छोटा आपने ढूंढ लिया, मतलब दो फंक्शन की इनइक्वालिटी अगर आपने ढूंढ ली बच्चों, तो उसका जो Integral है ना वो भी सेम इनइक्वालिटी फॉलो करता है। उसका जो Integral है ना बच्चों वो भी same to same inequality follow करता है, राइट। अब आई और जे दिया हुआ है इस क्वेश्चन में, हमें जे ज्यादा आसान लग रहा है तो पहले जे को टारगेट करते हैं, राइट। हमें जे ज्यादा आसान लग रहा है तो पहले जे को टारगेट किया जाए। जे क्या है, zero to one cos x over root x dx। अब ये सीधा साधा Integral होता तो हमने इसका आंसर ही निकाल लिया होता और बता दिया होता भैया टू से कम है, टू से ज्यादा है। सीधा सीधा Integral तो है नहीं। तो हमें ये पता है बच्चों, हमें ये पता है कि जो cos x है ना, हमें ये पता है कि जो cos x है वो पक्का वन से छोटा होगा, राइट। हमें ये पता है कि जो cos x है वो डेफिनेटली वन से छोटा होगा। रफ में लिख सकते हैं यहाँ पर, जो cos x होगा, राइट, जो cos x होगा वो डेफिनेटली डेफिनेटली वन से छोटा होगा, ठीक है। तो जो cos x है ना वो वन से छोटा है। कैसे? तो cos वन कब होता है? जीरो पर। Cos वन होता कब है? जीरो पर। लेकिन यहाँ पर देखिए cos वन जीरो पर होता है, लेकिन जीरो तो एग्जैक्ट हो नहीं रहा, जीरो तो एग्जैक्ट हो नहीं रहा, जीरो के आगे से शुरू हो रहा है, जीरो के आगे से शुरू हो रहा है। तो इसका मतलब ये है कि cos वन भी नहीं हो रहा, cos वन से छोटा ही है। तो cos x डेफिनेटली वन से छोटा है। क्योंकि cos x वन से छोटा है तो cos x by root x one by root x से छोटा है बच्चों। Cos x अगर वन से छोटा है तो cos x by root x one by root x से छोटा है, और cos x by root x अगर वन बाई रूट x से छोटा है तो हम ये बोल सकते हैं, रेदर हम इसको ऐसे भी लिख सकते थे, सिंपल ऐसे लिख सकते थे कि cos x by root x, Cos x divide by root x तो वन बाई रूट एक्स से छोटा है, थोड़ी जगह दे देखिए ये cos x वन से छोटा है। तो इसका जो Integral होगा ना दोस्तों, इसका जो Integral होगा ना, वो भी सेम चीज फॉलो करेगा और ये इसका जो Integral है वो जे, राइट। तो इसको नीचे वाले की हमें कोई जरूरत भी नहीं है, ठीक है। और बच्चों ध्यान से देखिए, इसको जब इंटीग्रेट करोगे तो टू रूट एक्स आएगा, लिमिट जीरो से वन, टू आ जाएगा। तो हमने क्या प्रूफ कर दिया कि अपना जो जे है ना वो टू से छोटा है, अपना जो जे है ना बच्चों वो टू से छोटा है, तो जे टू से बड़ा तो डेफिनेटली डेफिनेटली गलत है, ठीक है। अब आई पे बात टिकी हुई है, राइट। अब बात सारी टिकी हुई है किस पे, आई पे। अब, अब आप ये जानते हो, अब देखो जो cos x by root x में किया, सेम टू सेम फंडा sin x by root x में आप लगा सकते हो। जो आपने cos x by root x में किया बच्चों, सेम टू सेम फंडा sin x by root x में भी लगा सकते हो, तो सेम रिजल्ट आ जाएगा। मतलब i less than 2 तो डेफिनेटली है, i less than 2 तो डेफिनेटली है, लेकिन क्या कोई और रिजल्ट निकाला जा सकता है? तो क्या हम कुछ जानते हैं sin x और x, sin x और रूट x के बारे में? भाई sin x और रूट x के बारे में तो नहीं जानते, लेकिन sin x और x के बारे में जानते हैं। sin x और x के बारे में जानते हैं, ये आपने जरूर पहले पढ़ा होगा। sin x by x 1 से छोटा होता है। अब इसका क्या करें, थोड़ा सा रीअरेंज करिए बच्चों, ठीक है, थोड़ा सा रीअरेंज करिए और लिमिट डाल दीजिए 0 to 1 sin x by root x dx less than 0 to 1 root x dx। तो पिछले क्वेश्चन में आपको 2 ऊपर चाहिए था तो 1 बाई रूट एक्स का Integral किया, देखो कॉस वाले में, इसमें आपको 2 बाई थ्री चाहिए, 2 बाई थ्री, टू बाई थ्री कहाँ आता है, रूट एक्स के Integral में आता है, वो भी एक बड़ा हिंट है। देखो एस्टिमेशन के क्वेश्चन थोड़े से डिफिकल्ट तो होते ही हैं, एफ एक्स तो बहुत चीजों से छोटा है भाई, किससे छोटा करके आंसर मैच करे, तो दिक्कत तो होती है, लेकिन मेंस जैसे एग्जाम में ज्यादातर प्रॉब्लम मुश्किल नहीं आते हैं, तो कोई बहुत खास बड़ी दिक्कत आपको नहीं आएगी, थोड़ा सा ढंग से करेंगे तो। तो बच्चों ध्यान से देखेंगे तो ये आई बन जाएगा, इंटीग्रेट करेंगे, लिमिट डालेंगे तो टू बाई थ्री बन जाएगा, राइट। अब सर यही कैसे सोचेंगे, देखो थोड़ी प्रैक्टिस चाहिए। तो जो क्वेश्चंस एक तो हमने करा दिया आपको, जो क्वेश्चंस एस्टिमेशन के आ रखे हैं ना उनको प्रैक्टिस कर लो, थोड़ा मेमोराइज कर लो, मेमोराइज मतलब आइडिया मेमोराइज कर लो, तो मेंस में इतनी दिक्कत आती नहीं है। बाकी एडवांस के लिए तो अलग से बातें होंगी, अलग से तैयारी होगी। ये मेंस में इतनी कोई खास प्रॉब्लम नहीं आएगी एस्टिमेशन में, छोटी मोटी चीजें मैनिपुलेशन ही होती है जो कहीं ना कहीं आपने देखी होती है, बस रिवाइज करने से सही टाइम पे वो आपको याद आ जाएगी। लेकिन ओवरऑल एस्टिमेशन थोड़ा सा मुश्किल तो होता ही है, ठीक है। तो एस्टिमेशन का मैं एक और क्वेश्चन आपको करके दिखा देता हूँ। एस्टिमेशन का मैं एक और क्वेश्चन करके दिखाता हूँ, जैसे कि मैं आई वन लूं, जैसे कि मैं आई वन लूं, आई वन लेता हूं मैं, जैसे कि I one लेता हूँ जीरो टू वन टू की power x square, zero to one two की power x square d x. I two ले लिया आपका जीरो टू वन टू की power x cube d x, ठीक है। I three ले लिया वन से टू टू की power x square d x. I four ले लिया वन से टू टू की power x cube d x, ठीक है। तो इसमें कुछ ऑप्शन ऐसे बनाए जा सकते हैं। तो चलो हम क्या-क्या एक्सप्लोर कर सकते हैं इसमें। तो बच्चों ध्यान से समझिएगा इस बात को। आपने देखा होगा कि जब x 0 से 1 में होगा, जब x 0 से 1 के बीच में होगा तो पावर जितनी ज्यादा बढ़ाते हो नंबर के साथ और बुरा करते हो, तो पावर जितनी कम नंबर उतना बड़ा, पावर जितनी बड़ी नंबर उतना छोटा। तो अगर x स्क्वायर x क्यूब से बड़ा है तो 2 की पावर एक्स स्क्वायर 2 की पावर एक्स क्यूब से डेफिनेटली, डेफिनेटली बड़ा है। इसका क्या फॉल आउट होगा? इसका फॉल आउट ये होगा कि 0 टू 1 2 की power x square d x 0 to 1 2 की power x cube d x से बड़ा हो जाएगा। मतलब I one जो है ना बच्चों वो आई टू से बड़ा हो जाएगा। इसका मतलब है जो I one है वो आई टू से बड़ा हो जाएगा, राइट। और क्या पता कर सकते हैं, I three I four का रिलेशन देखते हैं जरा, ठीक है बच्चों, I three I four का रिलेशन देखते हैं। तो I three I four का रिलेशन देखेंगे यार, अगर आप I three I four का रिलेशन देखेंगे तो x जब 1 से बड़ा होता है तो पावर जितनी ज्यादा लो नंबर के साथ उतना अच्छा होता है, नंबर उतना और बड़ा हो जाता है। तो मतलब 2 की पावर एक्स स्क्वायर 2 की पावर एक्स क्यूब से इस बार छोटा है, मतलब 1 से 2, 1 से 2, 2 की power x square d x 1 से 2, 2 की power x cube d x से छोटा हो जाएगा। इसका क्या मतलब है बच्चों? इसका मतलब है साफ साफ कि I three जो है ना वो आई फोर से छोटा हो जाएगा, राइट। अब ऑप्शन इस तरह देखना पड़ेगा, I one I to से बड़ा, I three I four से छोटा। हाँ, अगर आप, अगर आप ये चाहते हो कि हम I one और I three वगैरह को रिलेट कर सके तो थोड़ा सा ऐसे देखो, फिर 2 की पावर, एक तो y equal to x square का ग्राफ होता है अपना, एक तो अपना y equal to x square का ग्राफ होता है, तो उससे आइडिया लगता है, उससे आइडिया लगता है कि 0 1 1 2 में 1 2 काफी बड़ा है, राइट। और अगर आप और डिटेल जाना चाहते हो तो ये भी देख सकते हैं। मतलब इसमें हमने क्या किया, अभी तक हमने क्या किया, हमने ये तो पता कर ही लिया कि I one I to से बड़ा है और आई फोर I three से बड़ा है, I one I to से बड़ा है और आई फोर I three से बड़ा है। अगर आपको I one I three में कनेक्शन चाहिए, अगर आपको I one I three में कनेक्शन चाहिए तो कनेक्शन ऐसे मिल सकता है कि 2 की पावर एक्स स्क्वायर बनाने की कोशिश करो। 2 की पावर एक्स स्क्वायर का सिर्फ राइट हाफ अगर बच्चों बनाएंगे तो कुछ ऐसा होगा, मोटा मोटा, एग्जैक्ट तो नहीं पता, कर्व स्केचिंग से देखना पड़ेगा, मोटा मोटा ऐसा कुछ होगा, राइट। तो 0 1 के बीच में जो पोर्शन होगा, 1 से 2, 0 1 के बीच में जो पोर्शन होगा बच्चों, 0 1 के बीच में जो पोर्शन होगा, ये वाला पोर्शन, और 1 से 2 के बीच में जो पोर्शन होगा।
ये वाला पोर्शन वो ऑब्वियसली ग्रीन वाला पोर्शन जो I three को रिजेंबल कर रहा है और ब्लू वाला पोर्शन जो I one को रिजेंबल कर रहा है, ब्लू वाला पोर्शन जो I one को रिजेंबल कर रहा है, जीरो टू वन वाला पोर्शन जो I one को रिजेंबल कर रहा है, वन से टू वाला पोर्शन जो I three को रिजेंबल कर रहा है, तो I three I one से बड़ा ही है। तो आपको चाहोगे तो सब कुछ मिल जाएगा। आपको ये पता चल गया है कि I one I to से बड़ा है, आपको ये पता है कि I three I one से बड़ा है, और आपको ये पता है कि आई फोर I three से भी बड़ा है। राइट बच्चों, अगर आप चाहते हो तो आपको ये भी पता चल सकता है, अगर आप चाहते हो तो आपको ये भी पता चल सकता है, लेकिन इस क्वेश्चन में इतनी रिक्वायरमेंट थी नहीं जब ये क्वेश्चन आया था, सिंपल सा क्वेश्चन था। तो क्या ठीक है, इतना कॉम्प्लिकेट नहीं करते, सिंपल रखते हैं, बस समझने के लिए हम सब जरूर समझ लेते हैं कि मेन बात क्या है कि जीरो टू वन में पावर जितनी ज्यादा लोगे नंबर उतना छोटा होगा, वन से टू में पावर जितनी ज्यादा लोगे नंबर उतना बड़ा हो जाएगा, और इंटीग्रेंड बड़ा, इंटीग्रेंड मतलब जो इंटीग्रेट होता है वो चीज बढ़ी तो इंटीग्रेशन बढ़ा, राइट। फिर हम रिलेशन ढूंढ के और प्रीवियस नॉलेज के बेसिस पे फर्दर जो भी चीजें रिक्वायर्ड है वो हम फाइंड कर सकते हैं। खैर इतनी ज्यादा चीजें रिक्वायर्ड है नहीं तो कोई बात नहीं, इसको हम यहाँ से हटा देते हैं, इसकी जरूरत नहीं है, इतना हमारे लिए काफी है। ठीक है दोस्तों, टॉपिक मोटा मोटा हमने सारा कवर कर लिया है। अब देखते हैं कि और क्या-क्या चीजों के बारे में बात की जा सकती है। एक दो और क्वेश्चन देख लेते हैं जो हमने पीछे पढ़े थे उसके बेसिस पे, राइट। एक दो और क्वेश्चन जो हमने पीछे पढ़ा था उसके बेसिस पे भी हम देख लेते हैं। तो इसमें आप देखो कि जो कैपिटल एफ ऑफ एक्स है, कैपिटल एफ ऑफ एक्स है वो small f of x plus small f of one by x है। मतलब बेसिकली मैं नीचे लिख देता हूँ ताकि दिखने में, लिखने, देखने में आपको प्रॉब्लम ना हो। One to x log t by one plus t d t plus one to one by x log t plus one plus t. ठीक है बच्चों, अब अगर आप पहले वाले को I one बोल दो, दूसरे वाले को आई टू बोल दो, तो आपको याद है थोड़े थोड़े प्रॉपर्टीज की हमने डेरिवेशन भी की थी, वो इसी टाइम के लिए की थी ताकि ये सब क्वेश्चन में जब कन्वर्ट करना पड़े ना तो चीजें काफी आसान लगे। अब आई टू को ध्यान से देखिए बच्चों, अब आई टू को ध्यान से देखिए, आई टू में टी को डाल दीजिए one by Z, I two में बच्चों आप टी को डाल दीजिए वन बाई जेड, ठीक है, आई टू में टी को और वन बाई जेड डालेंगे तो पहली बात तो कि जो डी टी है आपका वो हो जाएगा minus one by z square d z, जो डी टी है बच्चों हो जाएगा minus one by z square d z. फिर आई टू को अगर आप लिखेंगे तो जब टी वन है तो जेड भी वन हो जाएगा, जब टी वन बाई एक्स है तो जेड एक्स हो जाएगा। लॉग वन बाई जेड करेंगे तो लॉग की प्रॉपर्टी लगा के माइनस लॉग जेड लिखा जा सकता है। टी को वन बाई जेड कर ही दिया है आपने, और इसको ऐसे रिप्लेस करेंगे बच्चों तो सिंप्लीफाई करते हुए, सिंप्लीफाई करते हुए क्या बन रहा है, दोनों माइनस कैंसिल हो जाएंगे, one to x log z over one plus z z.
ऐसे बनेगा। और आप जानते हैं बच्चों कि वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन चेंज करने से किसी को कुछ फर्क नहीं पड़ता, तो क्यों ना वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन जो I1 का है वही रख लिया जाए, ताकि I1 I2 को जोड़ने में आसानी हो। I1 दिख रहा है बच्चों को, सभी को I1 सभी को दिख रहा होगा ऊपर ऑरेंज में I1 दिख रहा है। चलिए I1 एक बार दोबारा लिख ही लेते हैं। I1 है 1 to x log t over 1 plus t dt। तो कैपिटल एफ ऑफ एक्स वैसे भी चाहता था कि आप I1 I2 को कंबाइन करो। कैपिटल एफ ऑफ एक्स आप वैसे भी चाहता था कि आप I1 और I2 को कंबाइन करो। अगर हम I1 I2 को कंबाइन करेंगे, अगर बच्चों हम I1 I2 को कंबाइन करेंगे तो लिमिट सेम होने की वजह से इंटीग्रैंड को भी ऐड होने का मौका मिल जाएगा, जो कि पहले नहीं मिल पा रहा था। तो सिंपल कैलकुलेशन करके बच्चों आपको दिखता होगा ना कि वन प्लस टी की टर्म तो गायब ही हो गई और ये सिंपल सा Integral बन गया। तो I one plus I two ही आपका कैपिटल एफ ऑफ एक्स है। तो कैपिटल एफ ऑफ एक्स क्या हो जाएगा, log of t with base e का whole square by two, limit 1 से x, राइट, लिमिट 1 से x। तो अगर बच्चों x की जगह कैपिटल ई, x की जगह अगर e डाल दिया जाएगा और लिमिट सब्स्टिट्यूट की जाएगी तो 1 बाई टू माइनस जीरो आप सभी को दिखता होगा ना। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए एक सिंपल कॉमन सेंस चाहिए था, ये आइडेंटिफाई करना कि भाई कैपिटल एफ ऑफ एक्स होता क्या है। कैपिटल एफ ऑफ एक्स होता क्या है वो आपने अगर आइडेंटिफाई कर लिया बच्चों, तो उसके बाद तो आई टू को जो आई वन में कन्वर्ट करने का एप्टीट्यूड है वो तो डेरिवेशन के टाइम पे ऑलरेडी हम गेन कर चुके थे, इसलिए थोड़ा बहुत डेरिवेशन हमने वहां पर देखा था। चलिए थोड़ा थोड़ा और देख लेते हैं, दो क्वेश्चंस और देख लेते हैं। एक डेरिवेटिव ऑफ Integral हमने सीखा है, राइट, एक डेरिवेटिव ऑफ Integral सीखा है, चलिए उसके बारे में भी एक क्वेश्चन तो उसका और सॉल्व कर लेते हैं। बच्चों आपके सामने एक क्वेश्चन है, राइट, आपके सामने एक क्वेश्चन है, एक आइडेंटिटी है, एक्स की किसी वैल्यू के लिए L H S R H S आपके सामने सेम है, एक्स की किसी वैल्यू, वैल्यू के लिए L H S R H S same है, राइट। तो ये एक आइडेंटिटी है, राइट, दिस इज आइडेंटिटी। अगर ये आइडेंटिटी है तो हम इसको डिफरेंशिएट कर देंगे x के रिस्पेक्ट में, क्योंकि आपसे f डैश वन बाई टू पूछा गया। भाई f ऑफ x का ही ठिकाना नहीं है, f डैश कैसे बताओगे? तो पहले एफ एक्स आएगा तब तो f डैश एक्स आएगा। एफ एक्स कैसे आएगा? दोनों साइड डिफरेंशिएट करके, क्योंकि ज्यादा कुछ हमारे पास टूल है भी नहीं। डिफरेंशिएट कर सकते हैं सर कैसे? हाँ आइडेंटिटी है तो डिफरेंशिएट कर सकते हैं, अगर इक्वेशन हो तो डिफरेंशिएट नहीं कर सकते। इक्वेशन आइडेंटिटी में क्या फर्क होता है? इक्वेशन किसी किसी एक्स की वैल्यू के लिए सही होती है, आइडेंटिटी हर एक्स की वैल्यू के लिए सही होती है। हमें कैसे पता चला आइडेंटिटी है? जरा क्वेश्चन की फॉर्मुलेशन को देखिए, राइट, इफ दिया हुआ है मतलब हर एक्स के लिए बात सही है, राइट, नहीं तो दिया था सॉल्व दिस ऐसे दिया होता। चलिए डिफरेंशिएट करते हैं। तो डेरिवेटिव ऑफ Integral का फॉर्मूला हमने सीखा था, टी की जगह अपर लिमिट, फिर अपर लिमिट का डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई जो कि 1 है, is equal to right side में टू एक्स आ गया, प्लस अब देखो।
देख, आपको समझाया था कि जहां पर लिमिट कांस्टेंट होगी उसका कंट्रीब्यूशन जीरो आ जाएगा, क्योंकि अगर आप अपर लिमिट डालोगे भी, अपर लिमिट वन अगर आप डालोगे भी टी की जगह, तो बाद में वन के डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई भी तो बच्चों करना पड़ेगा ना। अगर आप अपर लिमिट वन डालेंगे भी टी की वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन की जगह, तो बाद में उसके वन के डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा। वन का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, जीरो। तो वन को डाल के बाद में वन के डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई करो, करने की जरूरत ही नहीं, कांस्टेंट देखो उसका कंट्रीब्यूशन आप जीरो कर दो। माइनस के बाद वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन की जगह लोअर लिमिट डाली जाएगी और लोअर लिमिट के डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई होगा। तो बच्चों सीधा सीधा एफ एक्स नहीं आता हुआ दिखता आपको। एक बार एफ एक्स आ गया यार तो एफ डैश एक्स तो हम फाइंड कर ही लेंगे ना, क्वोशेंट लगा के एफ डैश एक्स तो फाइंड कर ही लेंगे। Divide by one plus x square का होल स्क्वायर, और एक्स की वैल्यू को वन बाई टू डालेंगे, थोड़ी बहुत कैलकुलेशन करेंगे और हमारा काम हो जाएगा। तो डेरिवेटिव ऑफ Integral बच्चों के दिमाग में अच्छे से अब बैठ के जाना चाहिए। चलिए एक लास्ट क्वेश्चन करते हैं हम, जो हमने शुरुआत भी वहीं से की थी प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन से, एंड भी प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन से करेंगे। तो क्वेश्चन आपके सामने है, राइट। तो आपको क्या सिखाया गया था प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन में कि जब भी लोअर लिमिट जीरो हो, जब भी लोअर लिमिट जीरो हो तो upper limit minus x property लगाओ, ओल्ड न्यू को ऐड कर लो। जब भी लोअर लिमिट जीरो हो बच्चों तो upper limit minus x property लगाओ, ओल्ड न्यू को आपस में ऐड कर लो। तो I is equal to zero to a f of x g x d x, ठीक है। पहली क्वेश्चन, हम अगर upper limit minus x property लगाते हैं तो f of a minus x g of a minus x d x, right. हम सेकंड इक्वेशन को दोबारा लिख सकते हैं zero to a f of x g of a minus x d x y. Second equation third नहीं है क्योंकि हमने इसको यूज कर लिया, राइट। हमने f of x is equal to f of a minus वाली चीज को हमने यूज कर लिया, ठीक है बच्चों। हमने f of x is equal to f of a minus x वाली चीज को यूज कर लिया। तो हमने f of x is equal to f of a minus x वाली चीज को यूज करके सेकंड इक्वेशन को दोबारा से लिख दिया। अब अगर आप दोनों को ऐड करेंगे, अगर आप दोनों को ऐड करेंगे बच्चे तो टू वाई आ जाएगा इधर, तो सबसे पहले टू वाई आ जाएगा, टू वाई हो जाएगा zero to a, f x common भी आ जाएगा, g of x plus g of a minus x. जब math में अटक जाते हैं तो हम देखते हैं ना कि कौन सी चीज हमने यूज नहीं की है, तो अभी तक हमने ये वाली चीज यूज ही नहीं की है। कौन सी चीज? ये g of x plus g of a minus x four है, राइट। इस चीज को अगर बच्चों आप यूज कर लेंगे, इस चीज को अगर आप इस्तेमाल कर लेंगे तो ये फोर हो जाएगा, तो two y is equal to four बाहर आ जाएगा, zero to a f x d x, two से ये टू कैंसिल हो जाएगा, तो I is equal to twice zero to a f of x d x. चूंकि एफ ऑफ एक्स के बारे में ज्यादा इंफॉर्मेशन हमारे पास है नहीं, तो हम इससे ज्यादा कुछ कर भी नहीं सकते, तो इसको सही ऑप्शन मार्क कर देंगे, राइट बच्चों।
तो आपने देखा कि जो सारे जो हमने ब्रॉडली टॉपिक्स है उनको कवर किया, उसके बेसिस पे जो रिप्रेजेंटेटिव क्वेश्चंस आ रखे हैं उनको कवर किया। तो आपने पहले तो पढ़ा ही होगा, इस वीडियो को देखने के बाद आपकी कंप्लीशन की फीलिंग और इनहेंस हो गई होगी कि सारे ब्रॉडली टॉपिक्स कवर हो गए। तो एग्जाम में जाओगे तो लगे हाँ आईसी टू जो हमने पढ़ा है Application of Integral और Area under curve, उसका हमने पढ़ा, पढ़ तो हमने पहले भी लिया था, लास्ट टाइम पे जो जो क्वेश्चंस आ रखे हैं ना वैसे वैसे एक एक क्वेश्चन हमने देख लिए। तो अपना जो नया क्वेश्चन आएगा ना वो भी हम सॉल्व कर ही सकते हैं। तो कंप्लीशन की फीलिंग बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है मेंस एग्जामिनेशन में, क्योंकि क्वेश्चन आप यकीन मानो ज्यादा मुश्किल नहीं आता अगर हम थोड़ी सी भी तैयारी ढंग से करके गए हैं और बिलीव करते हैं एग्जामिनेशन में we can do it this, then we can surely do this. All the best आपको, हम फिर मिलेंगे अगले किसी Maths के lecture. Thank you very much.